छोटा प्रदेश है सिक्किम, लेकिन दिल बड़ा है। पर्वत शिखर कंचनजंगा कैसे अकेला खड़ा है। अपने को मिटा कर भी हिंदुस्तान के लिए जीते हैं, देश के लिए जीते हैं। जब सिक्किम इंडिया में मर्ज होने से पहले सबसे गरीब देश था सिक्किम।
आपकी छवि किसी राजा के जैसी थी।
ऐसा लोग देखते थे, लेकिन उस चीज़ को नहीं देख देख पाए उन लोग ने। तो मेरे दिल में कितना ज़्यादा मानवता है, कितना प्रेम है गरीबों के लिए। आज के दिन में मैं व्यक्ति रूप में सबसे ज़्यादा गरीब आदमी हूँ, मुख्यमंत्री नहीं, भूतपूर्व मुख्यमंत्री।
ये आपके परिवार पे क्यों इतने इल्जाम लगाते हैं राजनीतिक विरोधी?
अगर देखिए मैंने चोरी किया होता तो पहले जेल डाल देते गोले।
और आप कंचनजंगा का जिक्र कर रहे थे अपनी कविता में जो अकेला खड़ा है, आप अपनी पार्टी में अकेले खड़े हैं।
अब हार गए चुनाव में तो छोड़ के चले गए।
नमस्ते, मेरा नाम सौरभ द्विवेदी है और ये The Lallantop का खास पॉलिटिकल प्रोग्राम है नेताजी घेरे में। इस प्रोग्राम में हम कद्दावर राजनीतिक शख्सियतों को आमंत्रित करते हैं और आपके हिस्से के सब सवाल पूछते हैं। और जाहिर सी बात है कि सवाल होंगे तो कुछ कंफर्ट होगा, कुछ डिस्कम्फर्ट होगा, और होगी एक नियत जानने की कि जो राजनीतिक शख्स हमारे सामने बैठा है उसका दशकों का जो अनुभव है, तमाम राजनीतिक घटनाक्रमों के प्रति जैसे वो साक्षी रहा है, वो इबारत अपनी ज़बानी आप तक पहुंचाए हमारे ज़रिए से। नेताजी घेरे में आज के मेहमान वो शख्स हैं जिनका कई तरह से परिचय दिया जा सकता है। एक परिचय तो ये हो सकता है कि वो कवि हैं और किरण के उपनाम के साथ कविता रचते हैं। कैसी कविता रचते हैं, एक आपको नमूना सुनाता हूँ। अनुवाद है उन्हीं की भाषा में, उन्हीं की ज़बान में अनुवाद है कि छोटा प्रदेश है सिक्किम, लेकिन दिल बड़ा है, कंचनजंगा पर्वत शिखर सा कैसा अकेला खड़ा है। अब सिक्किम कीवर्ड से आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि हम किस नेता से मुखातिब हैं। नेता जिनके बारे में कई किंवदंतियां मशहूर हैं। कोई कहता है कि उन्होंने अपने लंबे कार्यकाल में पांच विधानसभा सत्रों तक पूरे पहले कार्यकाल में सिक्किम का कायाकल्प कर दिया, उसे एक अद्भुत पूरी तरह से ऑर्गेनिक स्टेट में तब्दील कर दिया। और कोई कहते हैं कि राजशाही चली गई, लेकिन वो नेता आए तो उन्होंने एक किंगडम की तरह अपना राज चलाया लोकतंत्र के दौर में, और जो भी उनके खिलाफ जाता था उसको अलग-अलग तरीकों से चुप करा दिया जाता था। सबकी अपनी अपनी व्याख्याएं हैं, सबके अपने अपने तर्क हैं। हम नेताजी घेरे में मुखातिब हैं देश के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे पवन कुमार चामलिंग से। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
शुरू से शुरू करते हैं, कहानियां तो बड़ी लंबी हैं। हम लोग जब सिक्किम कैसे भारत का हिस्सा बना, जो एक मिलिट्री ऑपरेशन हुआ, जो चोग्याल थे उनको सरेंडर करना पड़ा और सिक्किम के लोगों ने कैसे बढ़ चढ़ कर भारतीय गणराज्य का हिस्सा बनने में दिलचस्पी दिखाई, क्या करते थे आप उस दौरान? ये 1974-75 का दौर था।
मुझे अभी याद आ रही है कि वो आंदोलन कैसे हुई थी और उस समय में मैं युवा था, बिल्कुल युवा था, बीस इक्कीस साल का युवा था।
जी, जी,
तो इकतीस तारीख मा, मार्च उन्नीस सौ तिहत्तर साल में मुझे एक चिट्ठी मिली और मैंने चिट्ठी खोल के देखा तो उस वो चिट्ठी उस ज़माने के प्रसिद्ध नेता एल डी काजी द्वारा लिखी हुई थी।
ओके, जी,
तो मैंने उस उस लेटर उस चिट्ठी को मैंने पढ़ा तो उस चिट्ठी में इस तरह से लिखी गई थी कि चार तारीख अप्रैल उन्नीस नाइनटीन सेवेंटी थ्री को सिक्किम के महाराजा के जन्मदिन है और उस दिन आप लोग सबको गैंगटोक में आना है और आप अपने क्षेत्र के लोगों को लेकर आप आइए।
हम्म,
तो उस दिन राजा के पचासवीं जन्मदिन है, तो उस दिन में हम राजा को जन्मदिन भी मनाएंगे और सिक्किम में प्रजातंत्र बहाली के लिए, डेमोक्रेसी के लिए हम मांग भी रखेंगे, एक आदमी एक वोट का मांग रखेंगे और सिक्किम में एक जिम्मेवारी सरकार, एक रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जनता को मिलनी चाहिए। तो ये बहुत बड़ा हमारा वहाँ पर मांग है, तो बड़ा राजनीतिक कार्यक्रम है। आपको चार तारीख सुबह तक अप्रैल में आपको वहाँ पहुँचना है। तो ये चिट्ठी मुझे मिली। तो उसके बाद में मैं अपने साथियों को लेकर, लोगों को लेकर मैं पैदल चल दिया अपने घर से।
तब आप स्टूडेंट थे या नौकरी करते थे?
नहीं, मैं नौकरी भी नहीं करते थे, स्टडी में नहीं थे। मैं ऐसे घर में, गांव में कोऑपरेटिव चलाते थे और गांव में मैं थोड़ा साहित्यिक कार्यक्रम करते थे, नाटक नाटक करते थे।
अच्छा।
तो फिर साथियों को लेकर मैं गैंगटोक चला और हम पैदल चल के मेरे मेरे घर से गैंगटोक पंद्रह घंटा में हम लोग पहुँचे पैदल। उस समय पैदल, गाड़ी नहीं थी उस समय।
पैदल? जी।
और जितना लोग आते थे, जब हम सिंगताम पहुँचे तो हमें पत, हमने देखा कि पश्चिम सिक्किम से, पूर्व सिक्किम से लोग, दक्षिण सिक्किम में लोग आ रहे थे पैदल चल के।
हम्म,
तो सभी लोग ऐसे थे उस टाइम में, मेरे आंखों में अभी आ रही हैं कि बिल्कुल खाली पैर, खाली पैर, आदि शरीर में कपड़ा नहीं, तो सब लोग चल रहे थे। तो हम भी उसी करवा में हम भी हो गए उसी में, हम भी चलने लगे उनके साथ में। तो हम गैंगटोक पहुँचे चार तारीख सुबह आठ बजे हम पहुँचे।
हम्म।
तो उस टाइम में बहुत से लोग वहाँ इकट्ठा हुए थे, कम से कम दस हज़ार लोग थे।
अच्छा।
तो हम वहाँ पहुँचे तो कुछ आधे घंटा के बाद में पुलिस ने अश्रु गैस शुरू किया, तो एक दो गोली चली।
आंसू गैस क्यों शुरू किया? क्या प्रदर्शन हिंसक हो रहा था?
नहीं, हम लोग क्योंकि हम लोग जाना चाहते थे छोगल को मिलने राज दरबार में, तो वहाँ से राजा, हाँ राजा में से मिलने हम जा, जाना चाहते थे, लेकिन हमको जाने रोक जाने नहीं दिया, रोक दिया।
हम्म। चोग्याल जो सिक्किम के राजा थे उनको कहा जाता है। जी।
वहाँ अश्रु गैस शुरू हुई और डंडा शुरू हुआ, फिर उसके बाद में गोली भी चली, एक आदमी को गोली भी लगी। उसके बाद में सब वो दस हज़ार लोगों को लखेड़ दिया वहाँ से पुलिस ने।
अच्छा।
तो फिर हम लोग पैदल चल के सिंगताम बाज़ार में आ गए और रात को हम लोग वहाँ पहुँचे। हो सकता है शायद रात भी नहीं, सुबह तीन बजे चार बजे वहाँ हम लोग पहुँचे और सिंगताम में हम लोग इकट्ठे हुए।
जी।
तो तब तक सिंगताम में जब हम वहाँ पर पहुँचे पाँच तारीख सुबह, तो हमें पता चला कि तब तक दक्षिण सिक्किम और पश्चिम सिक्किम के दो जिला है और पूर्व सिक्किम को सिक्किम के कुछ कुछ भाग छोड़ के, गैंगटोक छोड़ के, नॉर्थ सिक्किम छोड़ के सभी जगह पर पब, जनता ने कब्जा कर चुकी थी उस टाइम में। पूरा प्रशासन को
चोग्याल के जहां जहां शासन के केंद्र थे उन पर कब्जा हो चुका।
सबको कब्जा हो गया था, पूरा कब्जा हो गया था वहाँ पर।
जी।
मैंने मैंने खुद अपनी आंखों से देखा कि सिंगताम बाजार में तो पुलिस लोग खुद बाहर आकर वो लोग जनता बनकर, जनता हवलदार बन के, जनता हवलदार बन के, जनता हाँ जनता ओसी बन के, जनता पुलिस बन के वो लोग तो वो आंदोलन के साथ में वो लोग जुड़े हुए थे।
जनता हवलदार बन गई। अच्छा, तो खाकी वर्दी वाले भी प्रदर्शनकारियों के साथ मिल गए थे।
तो वहाँ कोई पुलिस वो आ गए थे, कोई पुलिस का नाम निशान नहीं था। थाना में तो जनता का कब्जा था, तो प्रशासन सब जनता के कब्जा में आ गए थे।
हम्म।
इनडायरेक्टली छोगेल शासन तो वहाँ अंत हो चुका था उस जगह में, वही कोई प्रशासन नहीं था। तो उसी सुबह पाँच तारीख अप्रैल 1973 को और हम लोग ने वहाँ पर नारा लगाए, स्लोगन शुरू हुआ।
जी।
तो वो स्लोगन करने वाले में मैं भी एक था, लीड करने वाले में मैं एक था। तो स्लोगन था हमें कि हमें प्रजातंत्र चाहिए, we want democracy, हमें प्रजातंत्र चाहिए। छोगेल को हम बता रहे थे, राजा को जब प्रजातंत्र जनता को देना चाहिए, अगर नहीं देते तो हिंदु सिक्किम को हिंदुस्तान में शामिल करना चाहिए।
ये नारे हिंदी में लग रहे थे या वहां की स्थानीय भाषा में?
नहीं नहीं, नेपाली में, नेपाली में ऐसा बोलते हामीलाई प्रजातन्त्र चाहिन्छ, हामीलाई जिम्मेवारी सरकार चाहिन्छ, एक मान्छे एक भोट चाहिन्छ, महाराजाले हामीलाई प्रजातन्त्र दिनुपर्छ, र महाराजाले हामीलाई प्रजातन्त्र दिएन भने सिक्किमलाई भारतमा गाभ्नुपर्छ।
अच्छा, तो कैसे था वो नारा? हम्म।
तो इस तरह से हम लोग नारा लाए थे और मैं भी नारा लगा रहा था। एक इक्कीस साल का मैं युवा था तो मेरे रोंगटे खड़ा हो जाते थे, मैं लीड करता था। हामीलाई प्रजातन्त्र चाहिन्छ, हामीलाई एक मान्छे एक भोट चाहिन्छ, इस तरह का नारा मैं लगाता था, तो मेरे रोंगटे खड़ा हो जाता। तो इस तरह से दिन भर हम लोग नारा लगाए। उसके बाद में फिर हम वहाँ पर पाँच तारीख, छः तारीख, सात आठ, आठ तारीख तक हम लोग वहाँ पर रहे सिंगताम में, और पूरा का पूरा लोगों को खाना देना, खाना पकाना, खाना खिलाने का काम हम लोग करते थे। फिर नौ तारीख हम, हमारा जो जनता थे हम लोग फिर गैंगटोक चले गए, और गैंगटोक चले गए हम लोग, और गैंगटोक के पालजर स्टेडियम में फिर हम वहाँ पर रहे। जो आज गैंगटोक का पालजर स्टेडियम बहुत फेमस है, जो वो मैंने ही बनाया, मेरे सरकार काल में बनी वो नॉर्थ ईस्ट का सबसे बड़ा पालजर स्टेडियम है वो। तो उसमें उसमें लोग जाके फिर रहे। तो उसके बाद में फिर हम लोग वहाँ रहे। तो उस टाइम पर मैं इनडायरेक्टली इंडिया गवर्नमेंट ने जितना प्रशासन कंट्रोल कर चुके थे उस टाइम में, कम से कम लॉ एंड ऑर्डर तो कंट्रोल कंट्रोल हो चुका था। तो उस टाइम में हम लोग वहाँ पर रहे और हमारा काम वही था, दिन भर लोगों को पानी पिलाना, खाना खिलाना, वो करते रहे। तो हमारे जितना नेता लोग थे वो, और वो लोग बात करते रहते पॉलिटिकल ऑफिस में, जो इंडिया गवर्नमेंट के पॉलिटिकल ऑफिस थे वहाँ पर जाते थे और उन लोग के बीच में बातें बातें होती रही। और इसी तरह से होते होते ये अप्रैल की बात है, फिर एट मई आ गया। एट मई एग्रीमेंट हुआ। फिर छोगेल भारत सरकार या तो पॉलिटिकल ऑफिसर और पॉलिटिकल पार्टी के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ, एग्रीमेंट हुई, उसी को बोलते हैं एट मई एग्रीमेंट, जो फेमस एग्री एग, ये एग्रीमेंट है। और उस एग्रीमेंट के बनने के बाद में <coughs> फिर लोगों को <coughs> नेताओं ने आदेश दिया कि आप लोग आप लोग घर में जाइए, हमारे हमारी मांग पूरी हुई है और आप लोग जाइए। एक में एक मानसे एक वोट अथवा एक आदमी एक वोट भी मिल गया, डेमोक्रेसी मिलेगी, जो हमारा जो मांगे हैं सब पूरी होगी, आप लोग घर जाइए।
ये नेता कौन थे? नरबहादुर भंडारी थे
नहीं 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 नहीं, वो नहीं है, वो तो नहीं थे। उस एडी काजी, लैंडोप दर्जी खागचेपा, हाँ वही एडी एडी काजी थे।
जिन्होंने चिट्ठी लिखी थी। जी।
और उसके और नंबर टू लीडर थे उस टाइम में फिर नरबहादुर खतिवड़ा, दूसरा नरबहादुर खतिवड़ा, और तीसरा थे रामचंद्र पौडेल। तो ये लोग नेता थे। तो उसी में फिर उसके बाद में यूथ यूथ लीडर में हम लोग भी थे। तो फिर उन लोग ने अनाउंस किया कि आप जाइए। तो फिर आहिस्ते आहिस्ते फिर सब लोग वापस चले गए। तो एट में एग्रीमेंट हुआ, वो उसके बाद में फिर सिक्किम में शांति हुई। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने वहाँ पर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एक भेज दिया एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटर वो I S Chopra थे वो। तो I S Chopra फिर आके एडमिनिस्ट्रेशन टेक ओवर कर लिया। उसके बाद में फिर 1974 में चुनाव हुई, चुनाव,
ये 74 में हुए थे या 75 में?
हाँ जी 74 में चुनाव हुई, मैं आपको बता रहा हूँ, वो छोगेल के अंडर में हुआ चुनाव
अच्छा जी हाँ, वो वाला चोग्याल वाला चुनाव।
हुआ। और चुनाव होने के बाद में फिर वही जो सरकार नया बनी उस सरकार में फिर एल डी काजी के मुख्यमंत्री बने, फिर उस, उसमें और पाँच छः मंत्री बने। तो वो वो मंत्रिमंडल का एक ही काम था कि उन लोगों ने सिक्किम को किस तरह से मर्ज कराना है और उसी के ऊपर उन लोग काम करते रहे। और <clears throat> फिर चौदह फरवरी 1975 में रेफरेंडम हुई, वहाँ पर रेफरेंडम हुई और 98% लोगों ने भारत के भारत से मिलाने के लिए वोट दिया। फिर सिक्किम भारत का अभिन्न अंग बनने के लिए एक रास्ता खुल गया।
जी।
तो फिर उसके बाद में असेंबली में एक प्रस्ताव पारित की गई कि उस प्रस्ताव में सिक्किम को भारत में शामिल करने का प्रस्ताव था। फिर ये सब होने के बाद में फिर छब्बीस अप्रैल 1975 में सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बन गई।
जी।
बाईसवां राज्य बना,
लोकसभा का सत्र चल रहा था, बाकायदा ऐलान हुआ था।
वो बन, बना, उसके बाद में बना।
जी जी जी।
फिर सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य का जन्म हुआ,
अच्छा, और उसके बाद चुनाव होते हैं उस साल में।
उसके जन्म जन्म हुआ। तो आज मुझे ये सब इतिहास की बात है जो आज के हमारे देश के बड़े नेताओं को भी इस बारे में इतना जानकारी नहीं है, या तो जानकारी भी
नहीं सर, मैं बहुत I am really impressed कि आप एक एक तारीख को जिस तरह से याद रख रहे हैं। आ, अभी थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। आपने कहा कि हमें प्रजातंत्र चाहिए, ऐसे नारे लगा रहे थे। फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, मुख्यमंत्री हैं पवन कुमार चांगलिंग चामलिंग। एक अखबार है जो चामलिंग सरकार की लगातार आलोचना करता है, क्रिटिसिज्म करता है, और इल्ज़ाम लगते हैं कि मुख्यमंत्री के कहने पर उस अखबार के दफ्तर पर हमला हुआ और अखबार का भी नाम था हमरो प्रजाशक्ति। क्या कहेंगे इन इल्ज़ामों पर? यही प्रजातंत्र तो मांग रहे थे आप, जहां पर कोई भी बेखौफ होके सरकार की जवाबदेही तय कर सके।
ये मेरे ये मेरी साख को गिराने के लिए ये एक षड्यंत्र है।
जी।
ऐसा मैं ऐसा मेरी सरकार में प्रजातंत्र की कहीं भी हत्या नहीं हुई और प्रजातंत्र का पूर्ण रूप से पूर्ण सुरक्षा हुई थी। और इतना ज़्यादा प्रजातंत्र शायद देश में कहीं भी आज भी नहीं है, न कल कल थी कि मेरी सरकार में खुद लोगों ने मेरा अंत्येष्टि क्रिया किया। अंत्येष्टि क्रिया हम हिंदी में साथ हाँ अंत्य अंत्येष्टि क्रिया मेरा किया और तेरह दिन तक एक आदमी ने, और मैंने उसको कभी भी नहीं पकड़ा क्योंकि वो प्राइमा फेसी केस थे कि जिंदा आदमी को अंत्येष्टि क्रिया नहीं होती, तभी मैंने कुछ नहीं किया उसको।
जी जी, यही शब्द है, संस्कृत का शब्द है अंत्येष्टि।
मैंने कहा ठीक है वो करने दो, वो ये भी प्रजातंत्र है, ठीक है, उसका आक्रोश होगा, उसका गलत फहमी होगा, करने दो, मैंने कर दिया। तो ऐसा दुनिया में एक मिसाल है कि एक आदमी ने मुख्यमंत्री पच्चीस साल पच्चीस साल के मुख्यमंत्री को अंत्येष्टि किया, तो उसको भी मैंने कुछ नहीं किया।
मुख्यमंत्री की अंत्येष्टि की प्रतीकात्मक
उसको तो मैंने आके पुलिस ने मुझे पूछा ऐसा कर रहे हैं क्या कर, इसको पकड़ो, मैंने बोल दिया मत मत पकड़ो, उसको सुरक्षा दो, कहीं दूसरा कोई आदमी उसको मार दे, विपक्षी पार्टी मार दे तो मेरे ऊपर आएगा, ये तो ये तो मुख्यमंत्री ने मारा है, इसलिए मैंने उसको तो उल्टा सुरक्षा दिया। तो और मैं, मैं मेरी सरकार में ये सिर्फ जितना भी जो भी लोग ने इस तरह से बातें कही हैं, ये सभी मेरे साख को गिराने के लिए ऐसा किया है। और ऐसा और ऐसा बहुत से और दूसरा भी उदाहरण है कि मेरे ऊपर भी इस तरह से बहुत किया गया, लेकिन लोग जानते हैं कि मेरी सरकार में जिस तरह से प्रजातंत्र की एक खुला माहौल था, वो अभी अभी लोग रियलाइज़ कर रहे हैं कि चामलिंग कितना प्रजातंत्रवादी थे, कितना जनता के लिए थे।
अभी ps golay के शासन में महसूस कर रहे हैं, ये कह रहे हैं आप?
नहीं, अभी महसूस कर रहे हैं। अभी तो डेढ़, अब मैं सरकार से बाहर आए हुए डेढ़ साल हुआ, इससे ज़्यादा हुआ, तो लोग अब महसूस कर रहे हैं।
आपने ये कब महसूस किया कि आपको पॉलिटिक्स में जाना चाहिए? आप पंचायती का चुनाव लड़े थे सबसे पहले और फिर विधायकी का 85 में।
मैं फिर थोड़ा पीछे जाना चाहता हूँ, जो आपने फिर भी बहुत जल्दी बहुत बाहर ले आए, आप कहाँ कहाँ किस तरह से इस चीज़ को संपादन करेंगे मुझे पता नहीं।
जी प्लीज, ये बिल्कुल अनकट जाएगा, don't worry.
जी, मैंने कभी भी मुख्यमंत्री तो छोड़िए, पंचायत बनने के लिए भी सोचा नहीं था।
अच्छा।
मैं मैं मुख्यमंत्री बन गया, सबसे लंबा बन गया, लेकिन कभी नहीं सोचा था मैंने। मैं तो सिर्फ इतना ही कर रहा था कि हमारे सिक्किम के लोगों को भी प्रजातंत्र मिले, सबको समान हक मिले, शांति मिले, कोई खेतरी मजदूर का लड़का भी पढ़ने लिखने का अवसर मिले, सभी को खाने पीने का अवसर मिले।
एक मानव जीवन सुख शांति से जी पाए, इस तरह का एक माहौल होना चाहिए करके मैं सोचता था। तो यही सोच से जब ये एडिका जी को चिट्ठी मिला तो मैं फिर आ गया, चलो प्रजातंत्र तो सबको चाहिए, इक्वालिटी चाहिए सबको करके मैं आया। और शायद उसी दिन शायद हो सकता है कि मैं राजनीति में आ गया था, अप्रत्यक्ष रूप में, डायरेक्टली इनडायरेक्टली मैं आ गया था। तो फिर मैं पॉलिटिक्स में शायद उसी दिन आ गया था। तो उसके बाद में मैं फिर राजनीति में मैं था, इनडायरेक्टली था, बहुत एक्टिव तो नहीं था, लेकिन मैं अपना जीवन चलाने के लिए काम भी करता था। मैंने कोऑपरेटिव का काम किया, फिर कॉन्ट्रैक्टर का काम किया, मैं फर्स्ट क्लास कॉन्ट्रैक्टर भी हूँ, साहित्य में काम किया, पत्रिका प्रकाशित किया, ड्रामा किया, ड्रामा में ड्रामा भी मैंने किया, मंचन किया, अभिनय भी, एक्ट भी करते थे।
एक्ट भी करते थे आप?
तो सब जितना भी मैं करते थे सभी ये जनता को सचेत करने के लिए, अधिकार के लिए। और उस तरह से मैंने लोगों को कम, मैं चाहता था कि हमारे लोग भी इनलाइटेन इनलाइटेन हो, इनलाइटेन हो। जिस तरह से ये लॉन्ग इरा में यूरोपियन कंट्री में इनलाइटनमेंट हुआ था, उसके बाद में फिर दुनिया में जिस तरह से तरक्की हुई, मैं वही चाहता था कि हमारे सिक्किम में इनलाइटनमेंट हो, कि सिक्किम तो ऐसा अलग थलग हुआ एक राज्य था। आपको बताऊं साहब कि, कि दुनिया का सबसे गरीब देश था। जब सिक्किम इंडिया में मर्ज होने से पहले सबसे गरीब देश था सिक्किम। तो ऐसा देश था, वहाँ पर कभी भी औद्योगिकरण ने भी नहीं, प्रभाव में नहीं आए, औद्योगिकरण से भी। इंडस्ट्रियलाइजेशन जब हुई थी उस समय सिक्किम कहाँ थे कोई उस समय तो इनलाइटनमेंट ईरानी में नहीं छुआ सिक्किम। तो इस तरह से एक अलग थलग देश था। तो मैंने उस चीज़ से महसूस किया कि ना कुछ तो करना पड़ेगा, कुछ तो करना चाहिए। तो फिर मैं इस तरह से सोच के मैंने काम करने शुरू किया। कभी राजनीति करूँगा, एमएलए पंचायत बनूंगा नहीं था, मैं काम शुरू किया मैंने। तो करते गए जब 1973 के आंदोलन के बाद में मैं फिर अब इसमें निरंतर मैं चलने लगा, निरंतर, फिर निरंतर चलने लगा। फिर मैंने आपको बताया कि एग्रीमेंट हुआ, ये सब हुआ, फिर इंडिया में सिक्किम मर्ज हुआ। तो उसके बाद में देखिए मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि ये मुझे हमेशा एक दर्द से दर्द से महसूस होता है मुझे। तो सिक्किम मैंने मर्ज किया। तो मर्ज करने के बाद में फिर हमने राष्ट्र, देश के लिए, इतना बड़ा राष्ट्र के लिए काम किया, जो दुनिया में आपको बताऊं, आज मैं यहाँ बताना चाहूँगा आपका माध्यम से, इस दुनिया में दुनिया में रेफरेंडम करके, जनमत संग्रह करके कोई भी छोटा देश बड़ा देश में मिला हुआ इतिहास नहीं है। ये सिर्फ सिक्किम है, सिर्फ सिक्किम है, दूसरा नहीं है। तो इतना बड़ा एक उदाहरणीय इतिहास सिक्किम ने बनाया देश देश के लिए, और इतना बड़ा राष्ट्रभक्ति दिखाया, तो, तो उसमें मैं भी था। तो हमने सिक्किम को मर्ज किया।
मर्ज करने के बाद में वो मर्ज करने वाले को इतना बदनाम हुआ सिक्किम में और नेपाल में और बांग्लादेश में, यूरोप, <laughs> रशिया में भी मैंने सुना पाँच छः साल पहला कि हम लोग को जो सिक्किम के, सिक्किम में देश बेचवा बोलते, देश बिक्री करने वाले, देश के गद्दार, हाँ, देश बेचवा बोलते, देश को गद्दार, देश को बेचने वाले, ये देश के गद्दार है कर।
देश बेचवा बोलते हैं।
नेपाल में तो हमेशा ये बात करते हैं और ये भूटान, ये, ये भूटान में भी करते हैं और हमें इस तरह से देखते हैं और बांग्लादेश में ये बात करते हैं और रशिया में चार पाँच साल पहले ये बात आई थी कि सिक्किम के लोग ने अपने देश को इस तरह से मर्ज किया था। तो इस तरह से हमें वहाँ पर नरबहादुर भंडारी की बात हमने कही। नरबहादुर भंडारी जब अपोजिशन पार्टी बन के वहाँ आए, जब एडी का सरकार बने, उसने तो जितना सिक्किम मर्ज करने वाले बत्तीस एम एल ए हैं वहाँ के, उसको बत्तीस से चोर बोलते थे, बत्तीस से चोर बोलते थे। तो इस तरह से, इस तरह से हमारा बदनाम हुआ, वहाँ पर बदनाम किया वहाँ के इस तरह के लोगों ने जो राष्ट्र सिक्किम इंडिया के मर्ज नहीं करना चाहते थे या तो राष्ट्र राष्ट्र विरोधी लोग थे, उन्होंने हमें बत्तीस चोर बोला। लेकिन वो बत्तीस चोर वाले को कभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने मान्यता नहीं दी, उसको कभी भी उसको पुरस्कृत नहीं किया, उसको कभी मैं कहूँगा इतना ज़्यादा तजुर्बा नहीं दिया। तो मैं जब मुख्यमंत्री बना तो मैंने फिर एडी काजी को उस ज़माने में अटल बिहारी वाजपेयी साहब प्रधानमंत्री थे, उसको उससे मैंने कहा कर उसको पद्मा विभूषण दिलाया, सिर्फ अकेला उसको, उसको पद्मा विभूषण मिला। लेकिन सिक्किम मर्ज करने वाले अभी भी पांच आदमी वहाँ पर जिंदा है अभी भी, और एक तो है सिक्किम बत्तीस में, और एक तो है सिक्किम इंडिया मर्ज करने के लिए जिसने प्रस्ताव असेंबली में रखा था एलडी का, उसका नाम है श्री बीबी गुरुंग, और उसको समर्थन करने वाले थे सबसे बड़ा बड़ा नेता लोग श्री नरबहादुर खतिवड़ा, श्री रामचंद्र पौडेल, श्री मोहन गुरुंग, वो लोग जिंदा है।
उन बत्तीस में से।
उन लोग को मैंने रिकमेंड किया था सेंट्रल गवर्नमेंट को, इन लोग को भी कुछ पुरस्कृत करना चाहिए, उसको मूल्यांकन करना करना चाहिए, उसको देश के लिए उतना उन लोग ने कितना बड़ा योगदान दिया था। लेकिन अभी तक उन लोग उन लोग के लिए कुछ भी नहीं मिला, ना उन लोग कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट मिला उन लोग को, ना पद्मा भूषण मिला या पद्माश्री मिला, कुछ भी नहीं मिला। तो इस तरह से वो लोग नज़रअंदाज हो गए। तो उसमें थोड़ा दर्द लगता है कि हमने जो देश के लिए किया, और और सिक्किम आज देश का एक साफ सुथरा राज्य है, तो उसमें थोड़ा दर्द होता है। जैसे मैं भी उस, उसी में आया था, मैं सिक्किम मर्ज करने वाले में हूँ और आज मैं भूतपूर्व मुख्यमंत्री हूँ। तो मैं फिर बाद में पॉलिटिक्स करता रहा। तो मैं फिर मैंने अपनी पार्टी बनाई सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट, ये चार तारीख मार्च 1993 में।
तो मैं फिर मुख्यमंत्री बन गया। तो
मैं मुख्यमंत्री वाले प्रकरण पे आऊंगा। आपने <clears throat> नर बहादुर भंडारी का जिक्र किया। मैं सवाल सर मेरा ये था कि आप जब पहली दफ़ा विधायक बने तब सिक्किम संग्राम परिषद का हिस्सा थे और वो नर बहादुर भंडारी की पार्टी थी। अच्छा, तो अभी आपने कहा कि नर बहादुर भंडारी ऐसा कहते थे, देश बेचवा कहते थे, फिर आप उन्हीं की पार्टी में शामिल हो गए।
इसका दूसरा, इसके बारे में उससे पहले का बात बताऊंगा। उसके बाद में मैं एल डी काजी एल डी काजी ने जब राजनीति छोड़ दिया था, मैं नरबहादुर खतिवड़े के साथ में था।
जी।
तो उसके साथ में मैं दस साल मैं राजनीति में काम किया। तो फिर नरबहादुर भंडारी सब कुछ उसका सिक्किम फरका हुआ था, सिक्किम को वापस करो वाले जो उसका राजनीति था उसने वो छोड़ दिया उसने, तो वो कांग्रेस में शामिल हो गए। तो कांग्रेस बन गए और फिर वो राष्ट्र राष्ट्रवादी बन गए वो। तो उसके बाद में मैं उसके बाद में भंडारी को फिर कांग्रेस ने हटा दिया सरकार से, उसको करप्शन चार्ज करके लगा के उसको हटा दिया। तो उसको हटा दिया तो उसके बाद में मैं नरबहादुर भंडारी के साथ में गया
तब आप लोगों ने सिक्किम संग्राम परिषद बनाई थी।
और सिक्किम संग्राम परिषद बनाया। और ये एटी फोर में, और मैं उसके साथ में फिर नरबहादुर भंडारी के साथ में गया और नरबहादुर भंडारी को मैंने साढ़े सात उसके साथ में मैंने काम किया।
ये कब की बात है सर? अस्सी के दशक की बात है, एटी फोर
तो फिर हम लोग ने वहाँ पर सरकार बनाई, मैं उसका एमएलए बना जी, एमएलए बना।
एटी फाइव में आप पहली बार एमएलए बनते हैं
फिर उसके बाद में मैं मैंने एटी फाइव में और एटी नाइन में मैंने नाइन्टी सेवन परसेंट वोट से जीता
जी, दूसरी बार।
दूसरी बार। और मैं उसी कॉन्स्टिट्यूंसी से आठों बार मुख्यमंत्री एमएलए हूँ, एक टाइम में मेरा ये एमएलए।
जी। जी जी जी।
तो मैं फिर मंत्री बना,
हम्म।
उसने मंत्री बनाया मुझे।
जी।
तो मंत्री बनने के बाद में
आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है नामची सिंगीथांग,
नामची सिंह था, पहले था उसका नाम था दाम दामथांग दामथांग था।
नाम बदल गया उसका। हाँ, दामथांग था, अब ये नाम हो
तो फिर मैं मंत्री बना।
गया।
तो नहीं पीरियड नहीं था, मैं आईपीआर मिनिस्टर था, आईपीआर मिनिस्टर था, आईपीआर और इंडस्ट्री।
पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर थे, आईबीआर, हाँ, इंडस्ट्री, हाँ सॉरी
तो उसके बाद में मैं वो बनने के बाद में मैं थोड़ा पॉपुलर था। जब मेरा वहाँ स्वेरिंग इन हुआ तो सबसे ज़्यादा ताली में मेरे नाम में लोगों ने लगाया, मुख्यमंत्री को नहीं लगाया, मुख्यमंत्री कम लगाया, मेरा ज़्यादा लगाया। तो उसी दिन से शायद डाउट हो गया होगा मुख्यमंत्री को कि ये तो पॉपुलर है। तो फिर मेरा ज़रा काट दिया, फिर मुझे हटा दिया मंत्री से।
जी।
ढाई साल बाद मुझे हटा दिया, तो मैंने पॉलिटिक्स छोड़ दिया फिर। और मैं तो पॉलिटिक्स तो मुझे तो पसंद नहीं है, तो, तो मैंने छोड़ दिया। तो मैंने अपनी बीवी को कहा, बच्चे को, अब पॉलिटिक्स नहीं करना है, नहीं करनी है, हमें तो बस अपना काम करना है, बस जीवन चलाना है, जीवन के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए जीवन के लिए। तो उतना तो हमारे पास में है, हम कर सकते हैं। तो हम हम अपनी इच्छा से काम करेंगे, साहित्य करेंगे, फूल की खेती करेंगे, थोड़ा घूमेंगे, बच्चों को पढ़ाएंगे करके मैंने बीबी से बात करके उसने मान लिया यही करेंगे, छोड़ा छोड़ा क्या पॉलिटिक्स करना।
तो फिर मैंने छोड़ दिया और तीन चार महीना चुपचाप चुपचाप घर में रहा। तो उसके बाद में तो हमारे मुख्यमंत्री जी भंडारी जी सिक्किम घूम घूम कर इतना मुझे गाली दिया, इतना गाली दिया, क्या क्या अब तो क्या बताऊँ आपको। फिर उसके बाद में मैं चुपचाप रहा, कुछ भी नहीं कहा। उसके बाद उसके बाद में
राज्य का मुख्यमंत्री घूम घूम कर अपनी ही पार्टी के राज्य के विधायक को कोस रहा है और विधायक जी कुछ नहीं बोले।
आ, पूरा पूरा सिक्किम नहीं बोला, नहीं बोला, चुपचाप मैं बैठा रहा। वो जो सारा सिक्किम में घूम घूम कर इतना गाली गया मुझे, पूरा सिक्किम मेरा प्रचार ही किया उसने पर। फिर जिसको पता नहीं तो वो भी जान गए कौन है करके। तो फिर उसके बाद में सिक्किम के युवा लोग मेरे पास में आने लगे, पॉलिटिकल माइंडेड लोग। अरे तुम कुछ करना चाहते तो मैं क्यों ऐसे बैठे हो, तुम करो, हम साथ तुम्हारे साथ है। मैंने कहा कि मेरे पास में कुछ भी नहीं है, क्या करूँ, मेरे पास पैसा भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, मैं तो नहीं करूँ।
तब तैतालीस एक साल आपकी उम्र रही होगी, तैतालीस चवालीस साल के थे आप।
नहीं, इस टाइम में जो छोटा था, छोटा था तो
हम्म फिफ्टी नाइन का बर्थ है शायद आपका, नाइनटीन फिफ्टी नाइन का बर्थ है आपका,
जी नहीं फिफ्टी का है जी।
फिफ्टी का है। हाँ, तो उसी हिसाब से मैं बोल रहा था कि चालीस बयालीस।
हाँ तो फिर मैंने कहा उन लोगों को कि मैं तो नहीं करूँगा पॉलिटिक्स, मुझे अच्छा मुझे अच्छा नहीं लगता।
जी जी
तो फिर उन लोग आके, फिर लोग आने लगे गाँव में। देखिए मैं एक सच्ची बात बता रहा हूँ आपको।
जी।
फिर आने लगे तो आपको पॉलिटिक्स करना है, आके लोगों ने मुझे एक रुपये दो रुपये देने लगा, चावल देने लगे, फिर देने लगे, फिर दाल देने लगे, और लोग आकर हमारे लिए पार्टी बनाओ, पार्टी करिए, पार्टी करिए, और और सब लोग आने लगे।
हम्म जी।
तो फिर मैंने मेरे साथियों को मैंने कहा कि एक साल बाद में देखो भाई पॉलिटिक्स करना है तो देखो लॉन्ग टर्म पॉलिटिक्स करना है, सरकार तो होने वाली नहीं है, तो हमें तो फिर जनता के पक्ष में वकालत करना है, तो इसलिए ऐसा ऐसा आप लोग कर सकते हो तो आ जाओ, करेंगे, ठीक है, पार्टी बनाओ। मैंने बोल दिया, मैंने बोला सरकार तो बिल्कुल होना होना नहीं है, होनी नहीं है, बस जनता के पक्ष में वकालत करना है, बोलना है, एक कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स करना है, एक सैद्धांतिक राजनीति करना है, एक मूल्य के आधार में राजनीति करना है। इसलिए अभी अगर ऐसा करना हो तो आओ पार्टी करो, लेकिन सरकार तो नहीं होगी, पार्टी करना।
ये आप बार बार क्यों कह रहे थे सरकार नहीं होगी? आप ये इंश्योर करना चाहते थे कि जो काडर आपसे जुड़े वो सिर्फ पावर के चक्कर में ना आए, या आपको वाकई यकीन नहीं था कि पार्टी बनाने के एक साल के भीतर आप मुख्यमंत्री पद की शपथ ले रहे होंगे?
नहीं, मैंने मुझे ऐसा तो नहीं था, मैंने इसलिए बता रहा था कि देखिए हमें पॉलिटिक्स वैल्यू बेस करना है, पर राजनीतिक सरकार होगा करके होगी करके नहीं करना है, सरकार होगी करके हमें करना है, जनता के लिए करना है, जनता के लिए करना है राजनीति। इसलिए इस तरह से उन लोग बता रहे थे, मैं बता रहा था। तो फिर हमने पार्टी बना ली। बनाने के बाद में देखिए आपको एक बात बताऊं, यहाँ पहली बार बता रहा हूँ। तो फिर भंडारी साहब की सरकार जाने वाली थी, तो भंडारी जी ने मुझे टेलीफोन करा एक दिन, जब हमने पार्टी बना ली और ये 94 का बात है, सरकार भंडारी जी का जब ये अप्रैल मई में जाने वाली थी इनकम टैक्स के केस में, तो उसने चिट्ठी, उसने टेलीफोन किया, उसने कहा कि देखो चामलिंग, सिक्किम में मेरी सरकार जाने वाली है और बहुत से लोग मेरे खिलाफ में इनकम टैक्स कारण से सब छोड़ के मुझे चला गया। वो लोग मीटिंग कर रहे हैं कि संचामान लिम्बू या किसी को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, उसके पीछे सब ये ट्राइबल लोग हैं, तो क्यों इन लोगों को सरकार जिम्मा लगाना, तुम करो सीएम, मैं सपोर्ट करने वाला। उन लोगों को, उन लोगों को तुम्हारे पास में लेकर आओ, तुम सीएम करो बोला। मैंने सीएम दे दो और आ जाओ गैंगटोक में बोला।
उनको लेके आओ और सीएम बन जाओ।
तो मैं, मैंने बोला देखिए मुझे सीएम नहीं करना है, लेकिन तो आपसे मिलूंगा। जाके फिर मैं उसके अपना ही आदमी गए घर में उसे मिला, जी मिला मिला और मैंने कहा मुझे सीएम नहीं बनना है, मैं सीएम करने के लिए पॉलिटिक्स नहीं कर रहा हूँ।
नरबहादुर भंडारी से, जो उस वक्त सीएम थे जी।
मैं पहले भी आपने मंत्री बनाया था, आपको जा, आप जानते हैं मैं तो राजनीति करता हूँ, लेकिन सीएम सीएम के चक्कर में नहीं हूँ। मैं, मैं तो ऐसे ही लोगों ने कहा पार्टी बनाया हूँ, आपको ही करना है करिए। फिर मैं उसके बाद मैं वापस आ गया घर में, मैं नामची में रहता था। फिर, फिर, फिर संचमन लिम्बू का टेलीफोन आया, संचमन लिम्बू का, वो दिल्ली आ गए थे सब एमएलए लेकर। उसने कहा कि चामलिंग जनता तेरे साथ में है, मेरे साथ में कोई नहीं है, तो भंडारी मुझे मारेगा सिक्किम आने से, तो, तो आप सीएम करो, आप सीएम करो, मैं नहीं करूँ। तो उसके बाद
एमएलए उनके साथ थे, लेकिन वो कह रहे थे आप सीएम बनो,
हाँ कर, जनता तो मेरी, मेरी साथ में ना, तो तुम करो। तो मैंने फिर संचामन लिम्बू जी को कहा कि आप सीएम करिए, आप आइए, आपको प्रोटेक्शन मैं दूंगा, पूरा जनता जितना मेरे, जितना मुझे पसंद करते हैं मेरे साथ में, मैं आपको सपोर्ट करूंगा, जितना मेरे साथ में
और पुलिस और प्रशासन नरबहादुर भंडारी के कहने पे कुछ नहीं कर पाएगा।
भंडारी के साथ में। तो वो आए, बस में आए, वो बस में लेकर, बस में वो लोग रात रात भर दिल्ली से आए और हम लोग ने सिलीगुड़ी से उन लोगों को पूरा प्रोटेक्शन लेकर के लेकर गैंगटोक में लेकर आए।
हाँ जी, रिसीव किया पूरा। वो सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट की मशहूर बाइक रैलियां जो आखिरी दफा हमने देखी थी, जब आपने मुख्यमंत्री का आवास छोड़ा था, लोग रोते भी जा रहे थे और बाइक पे नारे भी लगा रहे थे, वैसी रैली निकली।
हाँ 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 जी जी जी। फिर वो लोग जी फिर वो लोग फिर आए और मुख्यमंत्री बने और सात मंत्री, सात महीना वो मुख्यमंत्री रहे।
हाँ जी,
और उस टाइम में फिर आपको पता है भंडारी जी गए और, और वो मुख्यमंत्री बने, हम लोग पार्टी चलाते रहे। फिर 94 में हमने चुनाव लड़ी और चुनाव में हमें 19 सीट मिला, फिर मैं मुख्यमंत्री बन गया।
बत्तीस में से उन्नीस सीट, स्पष्ट बहुमत।
उस, इस
उसके पहले का एक वाकया है जो मैं चाहता हूं कि आप मेरे दर्शकों को बताएं। आप एक रोज विधानसभा पहुंच गए थे मोमबत्ती लेके, ये क्या मामला था?
मैं जब भंडारी जी ने मुझे एमएलए से हटा दिया, हटा, मुझे पार्टी से, पार्टी से हटा दिया, पार्टी और मंत्री से हटा दिया, तो असेंबली में मैं अकेला एमएलए था।
मंत्री पद से हटा दिया जी। हम्म।
तो अकेले अकेले अकेला एमएलए था तो मुझे वहाँ बोलने नहीं देता था, बिल्कुल बोलने नहीं देता था और कोई प्रस्ताव भी रख नहीं सकता था क्योंकि मैं अकेला था। तो मैंने फिर एक बार वहाँ पर बोलना चाहा तो फिर बोलने नहीं दिया मुझे, तो मेरा कोई उपचार नहीं। तो तब मैंने मोमबत्ती मोमबत्ती जला लिया बाजार अंदर असेंबली में बला मैंने जला लिया। तो मोमबत्ती लेकर मैं असेंबली के अं, अं, अंदर घूमने लगा और मैंने मैं घूमने लगा, मैं ये मोमबत्ती लेकर <clears throat> लेकर मैं असेंबली में डेमोक्रेसी ढूंढ रहा हूँ, प्रजातंत्र को ढूंढ रहा हूँ। सिक्किम सिक्किम के सिक्किम में प्रजातंत्र नहीं है, सब जानते हैं, लेकिन आज सिक्किम को मैं ये बताना चाहूँगा असेंबली के अंदर में भी डेमोक्रेसी नहीं है, इसलिए मैं ढूंढ रहा हूँ। ये पर, ये ये एक क्रांति का प्रतीक है, ये मोमबत्ती ढूंढ रहा हूँ करके मैं पूरा घूमते घूमते सभी गया वहाँ पर जहाँ जहाँ से जा सकता था, जाकर मैं मुख्यमंत्री के चेयर के आगे के पहुँच गया लेकर असेंबली में। और मुख्यमंत्री के आगे जाकर मैंने कहा मैंने कहा डेमोक्रेसी मुख्यमंत्री के जेब में है, ये कैद है डेमोक्रेसी। तो डेमोक्रेसी को आज़ाद करने का ये प्रतीक है ये मोमबत्ती जो मैंने जलाई करके बाद में मैं सिक्किम विधानसभा में भी डेमोक्रेसी नहीं है, इसके प्रतिवाद में मैं आज इस हाउस को वॉकआउट करता हूँ करके लेकर बत्ती के साथ वही बाहर आ गया। तो ये दुनिया में पहला एक उदाहरण है। आज तक दुनिया में कहीं भी इस तरह से मोमबत्ती जला के पार्लियामेंट में डेमोक्रेसी नहीं खोजी गई, नहीं खोजा गया, नहीं कहीं भी।
ये बताइए कि फिर आप उन्नीस सौ चौरानवे में सत्ता में आते हैं। मैं सिक्किम की पॉलिटिक्स पे, डेवलपमेंट पे नज़र रखने वाले अलग अलग लोगों से बात कर रहा था और जो इंडेक्स हैं डेवलपमेंट के उनमें बहुत शानदार परफॉर्मेंस है सर। आ, सिक्किम की जीडीपी देश की जीडीपी से हमेशा ज़्यादा रही है पिछले कई वर्षों से। सिक्किम की जो प्रति व्यक्ति आय है वो देश की प्रति व्यक्ति आय से दुगने से ज़्यादा है। तो ये सब बड़े कमाल के इंडेक्स हैं। राजनीतिक पंडितों ने कहा कि चामलिंग साहब के जो पहले दो कार्यकाल थे, बहुत बढ़िया कार्यकाल, डायरेक्ट कनेक्ट, डिलीवरी, लेकिन उसके बाद एक कोटरी, एक कॉकस था जिसने उनको घेर लिया और उसके बाद कोई भी अगर एग्री नहीं करता था पवन कुमार चामलिंग से या सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट के जो ब्लॉक के लेवल पे अलग अलग लेवल पे काडर थे, तो फिर उसका काम नहीं चलता था। ये बात कही गई। तो तारीफ भी की लोगों ने और फिर कहा कि 10 साल के बाद थोड़े से ऑटोक्रेटिक हो गए थे।
आयरन फिस्ट से कंट्रोल करते थे। और फिर ये भी जोड़ा गया कि बाद में यही उनके हार की वजह बनी कि आज वो अपनी पार्टी के इकलौते विधायक हैं। दस भाजपा में चले गए और दो रूलिंग सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा में चले गए, क्योंकि चामलिंग साहब अपने हिस्से की पावर अपने मिनिस्टर्स और एमएलएज के साथ शेयर नहीं करते थे, मीडिया को कंट्रोल में रखते थे, डायरेक्ट कनेक्ट रखते थे। ये सत्य है?
अब सत्य और असत्य की जो बीच में मैं अभी उलझा हूँ उलझा हूँ। मेरा एक गलती थी, मैंने आज मैं रियलाइज़ करता हूँ कि मैं मेरा गलती ये कि मैंने सबको अपना जैसा माना। मैं कभी कभी कभार कहा करता हूँ, good my weakness is goodness. मेरा मेरा मुझे अच्छा हो, मैं अच्छा आदमी होना मेरा सबसे थोड़ा कमजोरी कमजोरी था। और ये और दूसरा है सबको विश्वास करना, सबको अपना जैसा सोचना मेरा सबसे बड़ा गलती था। इसी के कारण से जितना भी मेरे लोग थे फ़ायदा उठाया वो लोग, मेरे नाम का फ़ायदा उठाया, मेरा मुख्यमंत्रित्व का फ़ायदा उठाया और मुख्यमंत्री का जो पावर है उसको मिसयूज़ किया और पार्टी पार्टी और सरकार को उन लोगों ने अपने फ़ायदा के लिए मिसयूज़ किया। तो ये सबसे बड़ा मेरा कमजोरी था कि मैंने मैं दूसरे पॉलिटिशियन को भी बताना चाहूँगा कि जो नेता होते हैं उसका नाम बदनाम कर देते हैं। और मेरा इसी तरह से ये हार का कारण मैं मानता हूँ कि आज लोगों ने रियलाइज़ किया कि चामलिंग तो अच्छे थे, लेकिन बीच के लोग जो थे उस उन लोग ने बदनाम किया। और जितना लोग मुझसे जुड़े,
ये कौन लोग थे जो आपके नाम का भेजा इस्तेमाल कर रहे थे और आप जो पीपल्स कनेक्ट के लिए जाने जाते हैं आपको पता नहीं पड़ रहा था? इसी कोटरी, इसी कॉकस की तो चर्चा होती थी गैंगटॉक में।
ये यही हुआ यही हुआ, सही बात है। और और मेरा इधर इर्द गिर्द जो लोग थे उसी उन लोग ने ही एसडीएफ सरकार को हराने के लिए सबसे बड़ा योगदान दिया।
आप इर्द गिर्द के लोगों की बात कर रहे हैं, मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें पढ़ना चाहूँगा। <clears throat> आलोचक आलोचक कहते हैं कि आपकी छवि किसी राजा के जैसी थी। अभी राजा की छवि कैसी? कि जो मेरे दरवाजे पर आया है उसकी मैं मदद करूँगा और उस मदद के लिए मैं हमेशा बहुत ही जिसको कहते हैं परंपरागत सरकारी तरीके देखूँ, ये ज़रूरी नहीं। लोग कहते थे लिफाफे रखे रहते थे, कोई कुछ मदद मांगने आया, आपने उसकी मदद की। मैं कौशिक डेका का लिखा इंडिया टुडे का एक प्रोफाइल पढ़ रहा था जिसकी शुरुआत में जिक्र है कि आप राज्य का दौरा करते थे अपने मंत्रियों के साथ आपको एक बत्तीस साल की बेवा महिला मिलती है जिसके बच्चे हैं, नौकरी नहीं, वो आपसे नौकरी मांगती है और आप दो रोज़ बाद अपने घर में बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि भाई उसका अपॉइंटमेंट लेटर अभी तक रिलीज़ क्यों नहीं हुआ। तो इसका प्लस ये है कि डायरेक्ट पीपल कनेक्ट है और आलोचना लोग ये करके कहते हैं कि वो इस तरीके से खैरात, इमदाद, मदद बांटते थे जैसे बस वही सर्वे सर्वा है। ऐसा कुछ था क्या?
ऐसा लोग देखते थे, लोग का सोच था, लेकिन उस चीज़ को नहीं देख देख पाए उन लोग ने।
जी जी। हम्म।
तो मेरे दिल में कितना ज़्यादा मानवता है, कितना प्रेम है गरीबों के लिए। मैं बहुत संवेदनशील आदमी हूँ। मैं लोगों के लिए रोता रो रोता हूँ। मैं गरीबों को गरीब को मैं देख नहीं सकता। आज मैं देखता हूँ नहीं, हमारे देश में जो गरीबी है, तनाव है, दर्द है, कोई महसूस करने वाले नहीं है। हम कैसा समाज बना रहे हैं, हम कैसा आदमी बन रहे हैं, ये देखकर मुझे रोना आता है। ये विकास के नाम में, आज राजनीति के नाम में देखिए व्यापार हो रही है। मुझे दर्द लगता है, मुझे महसूस, मुझे दर्द दर्द होता है, क्योंकि हमारा नेताओं का काम क्या है, मुख्यमंत्री का काम क्या है? मुख्यमंत्री का काम है सबसे पहला लोगों का जान माल का सुरक्षा करना, उसको खाने खाने की व्यवस्था करना, उसको बुनियादी सुविधा मुहैया कराना ही मुख्यमंत्री का काम है। और दूसरा काम है उसका उसका राजनीतिक अधिकार अधिकारों को सुरक्षा करना है, उसका फंडामेंटल राइट को सुरक्षा करना है। लेकिन यही नहीं हो रहा है आज। तो इसीलिए मैंने, मेरी कोशिश यही रही जब मैं मुख्यमंत्री था कि हर लोगों को बुनियादी सुविधा मिले, कोई आदमी भूखा ना हो, नंगा ना हो, घर ना हो, सभी लोग एक पहचान के साथ में आदमी की तरह जी सके। इसी इसी विचार से मैं काम करता था। और जहाँ भी जो ज़रूरतमंद लोग मिल जाते थे उसके लिए मैं उसका हो जाता था।
लोग ये भी कहते हैं कि जब लड़कों को पार्टी करनी होती थी और कुछ व्यवस्था नहीं हो पाती थी तो वो भी पहुंच जाते थे कि मुख्यमंत्री जी हमको पार्टी करनी, और आप उनको भी लिफाफे पकड़ा देते थे।
नहीं, लिफाफे ऐसा हुआ, देखिए लिफाफे का मेरा बदनाम हुई। एक बार प्रधानमंत्री ने भी मुझे कहा आप तो बहुत लोगों को पैसा बांटते हैं।
ये मोदी जी ने कहा या पहले?
आ, आ, पहले के मुख्यमंत्री ने, प्रधानमंत्री ने कहा, और सब लोग कहते थे, मेरा बदनाम ऐसे करते थे कि चामलिंग के पास बहुत पैसा है, जो चोरी करता है, पैसा बांटता है करे। तो मेरा कमजोरी ये रहा कि मैं सबको हेल्प करता था। इतना जो लोगों को मैंने पढ़ाया, इतना
ये पैसा कहाँ से आता था? सिर्फ मुख्यमंत्री राहत कोष का तो पैसा नहीं था ये।
नहीं, मुख्यमंत्री रात को उसका ही मैं करता था। और मेरा पार्टी का जो फंड होता था, जो पार्टी में भी होता है ना थोड़ा पैसा, उसी से वो भी करता था मैं।
जी जी। हम्म, हम्म,
तो इस तरह से मतलब मान लीजिए मैं आज आज मुझे आज मुझे पूछिए, मैं आज तक आज मैं आज मैं सबसे गरीब मुख्यमंत्री हूँ।
जी।
आज के दिन व्यक्ति रूप में, आज के दिन में मैं व्यक्ति रूप में सबसे ज़्यादा गरीब आदमी हूँ।
व्यक्तिगत संपत्ति।
मुख्यमंत्री नहीं, भूतपूर्व मुख्यमंत्री। मेरे ऊपर सिर्फ कर्ज है, बैंक का कर्ज है, सब कर्ज है, मेरे पास में कुछ भी नहीं है। अभी घूमना कहीं जाना हो तो मुझे किसी से लोन लेना पड़ता है।
अच्छा, आप ये बात कह रहे हैं, ये हमने आपके एसेट्स भी देखे जो डिक्लेरेशन होता है, लेकिन इल्ज़ाम लगते हैं कि आपके परिवार के जो लोग हैं, कसीनो बिजनेस, केबल टीवी का बिजनेस, फाइव स्टार होटल का बिजनेस, रिसोर्ट का बिजनेस, आपके बेटे हैं विकास चामलिंग, इस साल की शुरुआत में पब्लिक अंडरटेकिंग है सिक्किम की S I M F E D, Sikkim state cooperative supply and marketing federation limited, इसमें एक टेंडर घोटाले के सिलसिले में एफ आई आर हुई है। आपको लगता है कि ये पॉलिटिकल वेंडेटा है प्योरली?
पॉलिटिकल वेंडेटा है। तो अगर देखिए मैंने चोरी किया होता तो पहले जेल डाल देते बोले, ये सरकार पहले जो जेल डाल डाल देते मुझे। अभी तो दो साल हो गया ना सरकार में आए हुए, इसका तो पहला काम ही था तब जब ये जेल में जाएगा करे। लेकिन ये सब सब मेरा साख को गिराने के लिए सब किया है।
क्या वो हाइड्रो पावर स्कैम की जो बात होती है जिससे कहा जाता है कि स्टेट एक्सचेकर को चौबीस सौ करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, बाईचुंग भूटिया इसी दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गए थे आपके खिलाफ।
नहीं, ये जो जितना भी पावर प्रोजेक्ट है सिक्किम में, ये केंद्र सरकार की प्रोजेक्ट है और उस टाइम में कांग्रेस सरकार थी, उसी टाइम में सब कुछ ये हुआ।
जी जी,
ये मेरा प्रोजेक्ट नहीं है, भारत सरकार के power project, power hydel power का एक पॉलिसी है इंडिया गवर्नमेंट का, उसकी तहत ये हुई है ये। और जितना वहाँ पर पावर डेवलपर आए हैं सब मेरा नहीं है वो, मैं नहीं जानता वो लोग सब आंध्र प्रदेश से भेजी गई है।
लेकिन ये कहा जाता है कि किसी भी राज्य में कोई भी डेवलपमेंट का वर्क हो, स्टेट गवर्नमेंट का कोऑपरेशन बहुत ज़रूरी है, on the paper and on the surface as well. जो जो पार्टी का काडर है, कोई इन्फ्लुएंस नहीं रहता था आपके काडर का इस तरीके के जो सेंट्रल गवर्नमेंट के डेवलपमेंटल वर्क रहते थे उन पर?
मैं इस ये प्रोजेक्ट है पावर के बात मैं कंप्लीट करना चाहता हूँ। ये पावर प्रोजेक्ट ये power project power development corporation of India Bharat सरकार का है और सिक्किम गवर्नमेंट और डेवलपर ये मिलकर ये पीपीपी मोड में अभी चल रहा है वहाँ पर ये सब। और मैंने मेरी सरकार ने बारह सौ मेगावाट का पीपीपी प्रोजेक्ट को सफलतापूर्वक कमीशन किया है। ये हिस्ट्री है इंडिया में, पीपीपी मोड का हिस्ट्री है ये। इतना बड़ा योगदान मैंने देश के लिए दिया, आज मेरा बदनाम कर रहे हैं। अगर वहाँ चोरी हुआ है तो क्यों नहीं भारत सरकार गए तो
तो ये आपके परिवार पे क्यों इतने इल्ज़ाम लगाते हैं राजनीतिक विरोधी?
इसलिए लगाते हैं कि क्योंकि और और पवन चामलिंग से ज़्यादा कर, करने के लिए उनके पास प्रोग्राम नहीं है, कार्यक्रम नहीं, नेगेटिव पॉलिसी है। चोरी क्या ये, अरे चोरी क्या है तो अरे पकड़ो ना, अगर चोरी किया है, अगर मैं अगर अगर ऐसा गलत काम किया है तो क्यों क्यों देखते रहते हैं? केस करो।
अभी जो मौजूदा मुख्यमंत्री हैं पीके गोले, ये भी करप्शन के इल्जाम में जेल में थे जब आप सरकार में थे।
नहीं, वो तो महान आदमी है, मैं तो कुछ नहीं कहूँगा, वो तो मुख्यमंत्री हैं भारत सरकार का।
आपकी सरकार में मंत्री थे, अगर महान आदमी थे तो आपने सरकार में क्यों लिया उनको?
नहीं, वो महान आदमी है, वो मुख्यमंत्री है।
लोग ये कहते हैं कि जैसे चामलिंग साहब ने नरबहादुर भंडारी के साथ किया, वैसे ही जो प्रेम कुमार तमांग हैं, पीके गोले साहब हैं, उन्होंने आपके साथ किया। आप इसमें सिमिलरिटी देखते हैं इस कंपैरिजन में?
न, मैं नहीं देखता इसमें।
अच्छा,
भंडारी साहब ने तो मुझे मंत्री से हटा दिया, मैंने तो हटा दिया, मैंने तो इसको नहीं हटाया। अब वो गोले साहब है मुख्यमंत्री, मैं उसको तो मुख्यमंत्री मानता हूँ। आज के दिन में वो सिक्किम का भगवान है, क्योंकि जब मैं भगवान दूसरे भगवान को तो मैं नहीं देखा, मैं तो बस विश्वास करता हूँ, पूजा करता हूँ, मंदिर जाता हूँ, मैं हिंदू हूँ, चार धाम बनाने वाला मुख्यमंत्री हूँ, मुख्यमंत्री था, अभी नहीं हूँ मुख्यमंत्री, चार धाम बनाने वाले मुख्यमंत्री था मैं, ऐसा वैसा मुख्यमंत्री नहीं हूँ। कोई कोई भी बताए हिंदुस्तान के मुख्यमंत्री कोई चार धाम बनाने वाले है, बताओ, मैंने बनाया, बोलो बताओ तो।
चारों धाम किए हुए हैं आपने।
हिंदुस्तान का पहला मैं मुख्यमंत्री था, चार धाम और बारह ज्योतिर्लिंग मैंने एक जगह पे बनाई, वहाँ सिक्किम में।
अच्छा, वहां पे सिक्किम में। जी जी
सब जाकर देखें, सबको मैं आह्वान करता हूँ, मैंने झूठ बोला तो पत्रकार जाकर देखें, वो आप जाकर देखें वो, और उसके ऊपर एक प्रोग्राम करी, एक <laughs> दिखाई भारत को। तो मैंने वो सब कुछ किया जब मैं मुख्यमंत्री था। तो अब गोले साहब को मैंने क्यों कहा कि उसको भगवान, क्योंकि सिक्किम के लोगों ने गोले साहब को वोट देकर मुख्यमंत्री बनाए, उसके साथ में सत्ता है, पावर है, तो, तो वो तो आधुनिक भगवान ही है ना, वो जो चाहे वो कर सकता है।
जी,
इसलिए उसके बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। मुख्यमंत्री मेरा भी मुख्यमंत्री, मैं इसको मानता हूँ, मुख्यमंत्री जनता ने लेकर आई है।
और आपका पुराना चेला भी है।
नहीं ठीक है, कभी थे वो नहीं, अभी तो अभी मेरा चेला नहीं है, अभी तो मेरा मुख्यमंत्री।
अच्छा, ये बताइए जी, मई 2019 में सिक्किम विधानसभा, 32 सदस्यों वाली विधानसभा, उसके नतीजे आते हैं। आपकी जो विपक्षी पार्टी थी सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा, वो 17 सीटें जीतती है, आप 15 जीतते हैं, लेकिन दो कैंडिडेट दो जगह लड़े थे तो वो इफेक्टिव संख्या 13। 13 में 10 चले गए भाजपा में, दो चले गए सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा में। और आप कंचनजंघा का जिक्र कर रहे थे अपनी कविता में जो अकेला खड़ा है, आप अपनी पार्टी में अकेले खड़े हैं। तो यदि चामलिंग साहब की पॉलिसीज इतनी अच्छी थी तो उनके विधायक उनको चुनाव जीतने के बाद भी छोड़ के क्यों चले गए?
छोड़ के चले गए ये म, म, अब हार गए चुनाव में तो छोड़ के चले गए।
पर जीते तो वो आपके नाम पे थे ना।
नहीं पता नहीं, वो शायद उसके ना।
आपने सोचा तो होगा सर, इतना आपका चार दशक का अनुभव है कि जो पंद्रह विधायक, जो तेरह जीते, आपको हटा दें तो बारह, वो बारह पवन कुमार चामलिंग के नाम पर, सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट के सिंबल पर, आपकी पॉलिसीज पर जीते, और उसमें से दस एक साथ भाजपा में चले गए, जबकि आप एनडीए का हिस्सा रहे थे बतौर मुख्यमंत्री।
<laughs> अब ये घटना पुराना हो चुका है, इसमें मुझे ज़्यादा नहीं बोलना है, लेकिन दस आदमी अभी बीजेपी में हैं, अच्छा है बीजेपी में, और दो आदमी रूलिंग पार्टी में हैं, वो भी अच्छा है। दस आदमी बीजेपी हो गए, दो, दो आदमी अभी रूलिंग पार्टी गोले की पार्टी में चले गए, और मैं एक अकेला रह गया। और अकेला रहने से भी क्या होता है, कुछ नहीं, अकेला हो या स, स, सारी एमएलए के साथ में हो, हमेशा सिंह तो सिंह ही होता है ना, लायन तो लायन ही होता है, एक भी हो या ज़्यादा हो।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, एक हो या ज़्यादा हो। ये बताइए चामलिंग साहब, 2014 में नरेंद्र मोदी जी हमारे देश के प्रधानमंत्री बनते हैं और आप पांचवी दफ़ा सत्ता में आते हैं। मोदी जी के साथ आपके संबंध कैसे रहे इन पाँच वर्षों में? कुछ आप घटनाएं, कुछ अनुभव बता सकें हमारे दर्शकों को, क्योंकि उनका बड़ा जोर है उस सरकार का कि नॉर्थ ईस्ट में डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हों, नॉर्थ ईस्ट देश के का जो मैप है उस पर प्रमुखता से उभर कर आए, उनको ये ना लगे कि वो संख्या बल में कम है इसलिए रिसोर्सेज कम एलोकेट हो रहे हैं, और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा नॉर्थ ईस्ट और ख़ास तौर पर सिक्किम, अभी हम लोग अक्सर डोकलाम की चर्चा करते रहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और कई लोग तो ये भी कहते हैं सर कि चूंकि सिक्किम सामरिक दृष्टि से, रणनीतिक दृष्टि से इतना महत्वपूर्ण है, इसलिए केंद्र की सरकार ने, चाहे भाजपा की पहले सरकार रही हो या कांग्रेस की, सिक्किम की पॉलिटिक्स में एक पॉइंट के बाद दखल नहीं दिया, स्टेटस को बना रहने दिया, और इसलिए नरबहादुर भंडारी और फिर पवन कुमार चामलिंग थ्राइव करते रहे।
मोदी साहब के बारे में मेरा कोई ऐसा उसके बारे में बोलने का कोई शब्द नहीं है। हमारे प्रधानमंत्री हैं, पहले मुख्यमंत्री थे, उस, उस समय में सिक्किम भी वो आए थे और मैंने
जी। अच्छा, मोदी जी गुजरात के मुख्यमंत्री रहते हुए आए थे।
जी आए थे उस समय मैंने सिक्किम में क्या क्या उस टाइम जमा उस समय में हो रहा था उस बारे में उसको जानकारी दी थी। एक बार उसको मैंने डिनर भी, एक शाम डिनर भी दिया था
अच्छा।
और अच्छी अच्छी बातें हुई थी।
जी।
उसके बाद में वो प्रधानमंत्री बन गए, तो प्रधानमंत्री बनने के बाद में उससे मैं मिला हूँ बहुत बार। वो प्रधानमंत्री हैं और बहुत ही कामयाब प्रधानमंत्री हैं, बहुत सशक्त प्रधानमंत्री हैं
हम्म। जी।
और बहुत ही साफ सुथरा हुआ प्रधानमंत्री हैं
जी।
और बहुत ही नवाचारी इनोवेटिव प्राइम मिनिस्टर है।
जी।
श्री नरबहादुर भंडारी, श्री मोदी जी के कारण से आज सारी दुनिया में देश की छवि अच्छी है, अच्छी हुई है और सारी दुनिया हमारी देश को अच्छी नज़र से देखती है और ये सब इसका श्रेय
मोदी जी को जाता है आपके हिसाब से।
मोदी जी को जाता है। बस।
ये बताइए, मोदी जी की पार्टी आपके तेरह कुल विधायक उनमें से दस ले जाती है, लेकिन आप नरेंद्र मोदी जी की खूब तारीफ कर रहे हैं। लोग ये कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी या नरेंद्र मोदी सरकार आपको कोई बड़ी पोजीशन ऑफर करने वाली है। इस तरह की चर्चाएं चल रही हैं लुटियंस दिल्ली में, और जो नॉर्थ ईस्ट के बीजेपी के बड़े रणनीतिकार माने जाते हैं उन्होंने भी अंदर खाने इस तरह की चर्चाओं को शेयर किया। क्या हम जल्द ही पवन कुमार चामलिंग को किसी संवैधानिक पद पर देख सकते हैं और इसलिए चामलिंग साहब मोदी साहब की सिर्फ प्रशंसा कर रहे हैं, किसी भी किस्म की आलोचना नहीं?
नहीं, मैं आलोचना करने को करने के लिए कोई ऐसा अभी नहीं देखा कि मोदी ने कुछ देश के लिए गलत सोचा हो, गलत किया।
आपको बुरा नहीं लगा आपके दस विधायक ले गए?
ठीक है, दस विधायक ले गए, नहीं तो वो विधायक गोले ले जाते। तो मोदी मोदी साहब में गए तो मैं भी एनडीए का पार्टनर हूँ और नेडा का पार्टनर हूँ।
तो गोले ले गए, इससे अच्छा है कि मोदी जी ले जाएं।
मेरा एमपी भी मोदी साहब के साथ में ही है। राज्यसभा के हर नेशनल प्रोग्राम में लोग इंडिया के साथ में वो काम कर रहे हैं, इंडिया के व्हिप मान रहे हैं, तो अच्छा लगा।
एनडीए के साथ जाते हैं, बीजेपी के साथ जाते हैं। जी
ठीक है, तो एमपी तो साथ ही हैं, तो दस विधायक भी हो जाए, हमारी हमारी सरकार भी नहीं है, इसलिए तो मुझे अच्छा ही लगा जो दस विधायक बीजेपी में गए और अच्छा लगा। और और ये बात रही कि मेरा संवैधानिक पोस्ट के बारे में, देखिए मैं संवैधानिक पोस्ट के लिए राजनीति मैंने नहीं किया, कोई लालायत लालायत भी नहीं हूँ और ये मांगने से मिलने वाला भी नहीं है और ये प्रधानमंत्री जी के हाथ में है और भारत सरकार के हाथ में है, वो लोग क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे मुझे पता नहीं।
और आपका इतना लंबा अनुभव है,
मैं इस बारे में मैंने अभी तक कोई संकेत भी नहीं मिला,
कोई कोई पॉलिटिकल कम्युनिकेशन नहीं है, क्योंकि बीजेपी के सर्कल्स में तो ये बात खूब घूम रही है।
संकेत नहीं मिला, मुझे पता नहीं है। लेकिन मैं हमेशा सिक्किम के लिए, देश के लिए कहीं भी अगर काम आ सकूँ, कोई उत्तर उत्तरदायित्व मिलता है तो मैं हमेशा राष्ट्र के हित में काम करने के लिए तैयार हूँ। और मेरे मेरा सारी ज़िंदगी देश और सिक्किम के लिए काम करते करते बीत गया। अब थोड़ा बची हुई उम्र है, इसको भी मैं आप देश के हित में ही खर्च करना चा, चाहता हूँ।
देश के हित में पवन कुमार चामलिंग ने बतौर मुख्यमंत्री रहते हुए जो सबसे शानदार काम किया, अब उसके बारे में बात करते हैं। 2015 में सिक्किम को पूरी तरह से ऑर्गेनिक स्टेट डिक्लेयर किया जाता है, ये कैसे अचीव किया आपने?
ऑर्गेनिक स्टेट की कहानी सबसे पहला इसका श्रेय मैं देता हूँ मेरी माँ और बाप को।
जी।
तो मैं किसान परिवार से हूँ, गरीब परिवार से हूँ। मेरी माँ और मेरे बाप, मैं जब छोटा था उस टाइम में वो लोग खेत खेत बाड़ी में काम करते थे और उस उन लोग का जो परिश्रमिक जीवन बहुत दर्द मुझे देती थी। और मैं जब बड़ा हुआ तब भी मुझे हमेशा मेरे माँ बाप जब खेतों में काम करते थे तो उसका याद मुझे आती थी। तो मैंने जब बड़ा हुआ अपने काम किया, कुछ अपने काम धंधा किया, मैंने अपने जीवन को आगे बढ़ा बढ़ाते गए। तो उस समय भी वो सीन मेरे दिमाग में रहता था हमेशा कि मैं, मैं मेरे बाप, मेरे मेरा माँ, मेरे दादा लोग और मेरे गांव के लोग खेती किसान करते हुए और बहुत तकलीफ भरी ज़िंदगी उन लोग का मैं देखता था और याद आती थी वो। तो मैंने जब मुख्यमंत्री बना तो मैंने सोचा कि ये गरीबों के लिए, किसान के लिए मैं क्या कर सकता हूँ ताकि उन लोगों की ज़िंदगी अच्छी हो, वो लोग वो लोग का भी जीवन बदले। और मैं मुख्यमंत्री बन गया तो मैं मुझे कुछ तो करना ही है सिक्किम के किसान के लिए। इस तरह का एक सोच मुझे बना। तो किसान के लिए मैंने काफ़ी मैंने मदद भी करने की कोशिश की, गवर्नमेंट सरकार जो कर सकती थी मैंने किया भी गवर्नमेंट की तरफ से। और भारत सरकार का जितना प्रोग्राम थे नेशनल प्रोग्राम, उसको मैंने इम्प्लीमेंट किया, सब कुछ किया। तो ये सब मैंने किया। और ऑर्गेनिक में मुझे जब सोच आया कि इसमें एक ऑर्गेनिक करने से हमारे हमारे सिक्किम छोटा प्रदेश है और कल्टीवेबल लैंड जो खेती योग्य भूमि बहुत कम है तो उसको लो वॉल्यूम हाई वैल्यू या तो कम उत्पादन में भी उत्पादित सामग्री में भी ज़्यादा वैल्यू कैसे मिल सकता है, और उस, उसने मैंने सोच के फिर मैंने ऑर्गेनिक स्टेट बनाने से हमारे पहाड़ी पहाड़ी जगह में कम ज़मीन है तो वहाँ पर कम कम भेल कम ही उत्पादन होगा तो उसका वैल्यू ज़्यादा होगा करके एक सोच के मैंने एक तो ऑर्गेनिक बनाने के लिए मैंने सोच सोच मैंने बनाया।
जी,
और दूसरा मैंने सोचा कि आज ऑर्गेनिक ये दुनिया में कितना ज़रूरी है हमारे हेल्थ के लिए, हमारे पर्यावरण के लिए, हमारे जीवन के लिए, हमारे भविष्य के लिए। जिस तरह से आज ग्लोबल वार्मिंग है, आज कोरोना वायरस है और जितना ये हमारे हवा में भी, हमारा हवा, हमारे हवा भी अभी पोल्यूटेड हैं और नदी नालाएँ भी सब अभी पोल्यूटेड हैं। तो इसमें सबसे बड़ा योगदान है ऑर्गेनिक, सबसे ज़्यादा है पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स और केमिकल फर्टिलाइज़र का है और ये डाइको डाइकोफेनिक पॉइजन का कारण है। तो अगर हमने ऑर्गेनिक स्टेट सिक्किम को अगर बना दिया जाए तो सिक्किम तो एक स्वच्छ राज्य बनेगा।
जी।
तो इससे पर्यटन भी बढ़ेगी, लोगों का उत्पादन बढ़ेगी, हमारी जो ज़मीन है और ज़मीन और जंगल भी स्वच्छ होगी करके मैंने फिर एक एक मैंने फैसला लिया कि ऑर्गेनिक स्टेट बनाएंगे।
जी।
तो ऑर्गेनिक स्टेट बनाने के बाद में इतना ज़्यादा लोगों का प्रेशर हुआ खिलाफ में, बहुत लोग मेरे खिलाफ में हो गए। और उस टाइम के, उस ज़माने के ऑर्गेनिक, उस टाइम के एग्रीकल्चर सेक्रेटरी थे हरेराम प्रधान, उसने भी अपने पद से रिजाइन, इस्तीफा लिया, उसने रिजाइन कर दिया उसने, मैं नहीं काम करूँगा, ये गलत डिसीजन लिया गवर्नमेंट ने करके।
क्यों? अच्छा,
कहीं दुनिया में ऐसा ज, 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 ऐसा कहीं भी नहीं हुआ है। ग्रीन रेवोल्यूशन चल रहा है ये सिक्किम में, केमिकल फर्टिलाइजर उल्टा दिशा में चल रहा है करके उन्हें रिजाइन कर दिया।
और ये उल्टी दिशा में चल रहे हैं,
तो फिर पूरा अफसर लोग भी खिलाफ में हो गए, जनता भी खिलाफ में हो गए, ऑपोजिशन तो हंड्रेड परसेंट खिलाफ में थे। तब भी मैंने हिम्मत नहीं आ रहा और चौदह साल मैंने पूरा कोशिश करने के बाद में फिर सिक्किम ऑर्गेनिक स्टेट बना। फिर दूसरा से सीखना भी नहीं था, कहीं अगर मॉडल हो तो वहाँ से रेप्लिकेट करना भी नहीं था, तो खुद मैंने उसको सीखना, मॉडल बनाना था, सीखना था।
खुद से ही मॉडल बनाना था। हाँ जी,
तो सिक्किम को ऑर्गेनिक स्टेट फिर हमने बना लिया। तो अभी सिक्किम देश का पहला स्टेट है, ऑर्गेनिक स्टेट है, और विश्व का भी ये ऑर्गेनिक स्टेट है। और विश्व का भारत आज ऑर्गेनिक गुरु है। सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिक उत्पादन इंडिया में अभी हो रहा है। तो इंडिया में, इंडिया आज सबसे ऑर्गेनिक के लिए गुरु बन चुका है। और अगर हमारे प्रधानमंत्री जी चाहें तो हमारे प्रधानमंत्री जी हमारे विश्व का ऑर्गेनिक गुरु बन सकते हैं।
सिक्किम मॉडल को रेप्लिकेट किया जाए,
नहीं, सिक्किम मॉडल को रेप्लिकेट नहीं कहूँगा, लेकिन ऑर्गेनिक बना दिया जाए।
उसकी लर्निंग लेके और जगहों पे ऑर्गेनिक किया जाए।
हाँ हाँ, वहाँ से भी हम लोग मदद कर सकते हैं जितना कर सकते हैं।
बिल्कुल,
तो इंडिया एक ऑर्गेनिक स्टेट बन सकता है, और ऑर्गेनिक स्टेट बनने से हमारा देश विश्व का एक ऑर्गेनिक गुरु देश होगा, ठीक है,
हम योग और आयुर्वेद के भी गुरु बने और ऑर्गेनिक के भी।
और ऑर्गेनिक गुरु बनेंगे।
बिल्कुल। और जो एक और चीज़ आपने सिक्किम में की जो बड़ी रिमार्केबल है कि टूरिज्म ऑर्गेनिक के अलावा जिस सेक्टर पे बड़ा फोकस किया गया, अब मैं खुद सिक्किम गया हूँ, मेरे परिवार के लोग गए हैं और अब देश भर से जाते हैं। टूरिज्म को लेके आपकी क्या सलाह है बाकी सरकारों को?
हमें टूरिज्म ही एक ऐसा प्रोफेशन है जो दुनिया में एग्रीकल्चर के बाद में सबसे ज़्यादा रोजगारी, एम्प्लॉयमेंट
दे सकता है, देता भी है अपने सेक्टर में।
दे सकता है, दे भी रहे हैं, देता है।
जी,
तो टूरिज्म को बढ़ावा देना चाहिए सरकार को। और टूरिज्म मेरा टूरिज्म में मेरा जो मैंने जो वहाँ सिक्किम में किया, मेरा टूरिज्म का सबसे पहला मेरा पहला काम मैंने किया इन्वायरमेंट फ्रेंडली।
क्या करें, कुछ चामलिंग साहब की तरफ से कुछ फॉर्मूला? जी हाँ,
एनवायरनमेंट फ्रेंडली मैंने टूरिज्म किया वहाँ पर, एक तो। दूसरा मैंने वहाँ पर किया ऑर्गेनिक टूरिज्म, क्लीन टूरिज्म, और मैंने वहाँ पर किया कल्चर टूरिज्म, पीस टूरिज्म। तो ये चीज़ को हमें करना है। हमें, मैं तो कहता हूँ सारे देशवासियों को, हमें five star hotel, seven star hotel tourism नहीं करना चाहिए। अगर फाइव स्टार होटल में अगर लोग रहना चाहते हैं, सेवन स्टार होटल में हमारे लोग जाना चाहते हैं, तो वो तो लास वेगस में मिलेगा आपको, न्यूयॉर्क में मिलेगा, दिल्ली में मिलेगा। क्यों आएगा हमारे दूर दराज में, नॉर्थ ईस्ट में आएगा? नहीं आएगा। लेकिन हमें तो गांव में ऐसा टूरिज्म करना चाहिए जहाँ पर वहाँ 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 जाके उन लोग कुछ नया कुछ देखें, अनुभव करें, सीखें।
वहाँ का फील आए,
तो वहाँ पर कल्चर टूरिज्म करना चाहिए, वहाँ का ट्रेडिशनल टूरिज्म करना चाहिए, वहाँ का विलेज बेस्ड टूरिज्म करना चाहिए, वहाँ पर वहाँ विलेज टूरिज्म करना चाहिए, होम स्टे टूरिज्म करना चाहिए, नेचर टूरिज्म करना चाहिए। टूरिस्ट टूरिस्ट खुद वहाँ पर आए, स्वच्छ टूरिज्म हो, ऑर्गेनिक टूरिज्म हो, लोग आके कम से कम वहाँ पर वेलनेस के लिए आए, वेलनेस टूरिज्म करना चाहिए, प्रकृति से एकाकार होने वाले टूरिज्म करना चाहिए। तो इस तरह का टूरिज्म करना चाहिए। वहाँ पर हमारा नागालैंड में कोई टूरिस्ट आए, सिक्किम में आए, या मान लीजिए कहीं भी अरुणाचल प्रदेश में आए, वहाँ उन लोग को हमारा अपना अपना फोक डांस दिखाना चाहिए, हमारा कल्चर दिखाना चाहिए उन लोगों को, हमारा हमारा फूड उन, उनको खिला, आर्ट वही दिखाना चाहिए।
फूड, आर्ट, क्राफ्ट, वो सारी चीजें, बिल्कुल।
तो इसलिए टूरिज्म हमें जो भी करना है वो बिल्कुल हमारे खान पान, हमारा वेशभूषा, हमारा कल्चर, ट्रेडिशन से जोड़ के करना चाहिए। और हमारा जितना भी हमारे अपने गांव का फोक हीलिंग है, फोक टेल्स हैं, हमारे हमारे प्रत्येक जात जातियाँ और भाषा भाषियों से आए हुए जो भी आ, हमारे जीवन में, जीवन से, जीवन इतिहास से आए हुए, हमारे इतिहास से आए हुए जो जो भी हमारी परंपराएं हैं, उसको आधुनिक विकास से जोड़ देना चाहिए, टूरिज्म से जोड़ देना चाहिए चाहिए ताकि वो देखने के लिए, जैसे नागालैंड नागालैंड के नागाओं का जो ट्रेडिशन है, कल्चर है, वो विश्व में कहीं नहीं है, बस नागा नागालैंड में।
बिल्कुल।
तो वहाँ पर आना चाहिए, वो देखने के लिए अमेरिका से लोग आएंगे। अगर उसको हम प्रॉपरली इसको इसको अगर हम ऑर्गेनाइज करें, इसको पब्लिसिटी करें,
बिल्कुल हाँ, और वो सिर्फ एंथ्रोपोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ना हो, टूरिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से भी हो,
प्रोजेक्ट करें, प्रोजेक्ट करें। तो और मुझे दूसरा भी कहना है कि आज हमारे देश के लोग हमें थोड़ा पॉजिटिव बन के हमें खुद हमारा अपना जो पोटेंशियल है हमारे गांव में, उसको किस तरह से आज के आज के विकास से जोड़ सकते हैं, उसमें हमें काम करना चाहिए।
जी।
तो ऐसे ही मैंने सिक्किम में टूरिज्म में काम किया। तो आज टूरिज्म में आपको बताऊं साहब, कोई ये चर्चा नहीं करते हैं। सिक्किम के पॉपुलेशन जितना है उससे तीन डबल ज़्यादा टूरिस्ट सिक्किम में आते हैं। अभी
नहीं, बहुत, मैं तो इसीलिए चर्चा की, इतनी रिमार्केबल स्टोरी पर आप ठीक कह रहे हैं, पॉपुलर मीडिया में इसकी लगातार चर्चा नहीं होती है।
अभी आते हैं। और सिक्किम में देखिए, मैंने एक हज़ार टूरिस्ट स्पॉट बनाए हैं।
जी।
एक हज़ार एक हज़ार टूरिस्ट स्पॉट बनाए हैं मैंने। जैसा मैंने चार धाम एक जगह, इनोवेटिव टूरिज्म, चार धाम एक जगह पे बनाई, सिर्फ धर्म ही नहीं, वहाँ टूरिस्ट भी आते हैं। बारह ज्योतिर्लिंग एक जगह में बनाई, वहाँ पर छोलम टोसोम बोलते हैं हमारे बुद्धिस्टों ने, बुद्धिस्ट भाषा में और भुटिया लामा भाषा में, कि बुद्ध का मूर्ति हो या चेरेजी का मूर्ति हो या तो गुरु रिम्बुची का मूर्ति, बड़ा बड़ा मैंने बना दिया वहाँ पर। इस तरह से जैसे मैंने ट्रेडिशनल हाउस बना दिया वहाँ पर। मैं एक एक महीने वहाँ पर पश्चिम सिक्किम एक महीने कल्चर विलेज मैं वहाँ पर बना रहा हूँ। अभी तो मैं बाहरों सरकार में लेके ये सरकार बनाएगी या नहीं पता नहीं। मैंने वहाँ पर एक देखिए साहब, कल्चर विलेज मैंने वहाँ पर बनाई, अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। उसमें कोई भी आदमी जब वहाँ जाएंगे, वो उस जगह में सोरेंग के पास में वो बुढ़िया खोप में, वहाँ जाने के बाद में पूरा सिक्किम दिखाई देगी एक ही जगह पे।
अच्छा,
जाकर वो लोग पता कर सकेंगे, वहाँ जो भी स्टडी करने जाते हैं, जाते हैं, स्टूडेंट भी जा सकते हैं। जैसे वहाँ जाके सिक्किम के लोग कितना कास्ट के हैं, क्या धर्म मानते हैं, क्या उसका स्टेटस है, उसका भाषा क्या बोला जाते हैं, यहाँ पर बोली जाती है, यहाँ क्या खाते हैं, क्या यहाँ का डांस है, यहाँ की परंपरा क्या है, यहाँ की हिस्ट्री क्या है, यहाँ का ट्रेडिशन क्या है, यहाँ का क्षेत्रफल क्या है, यहाँ के इम्पोर्टेंट प्लेसेस कहाँ है, हर एक चीज़ को एक ही जगह एक ही जगह पे जानकारी मिले।
सब जानकारी एक जगह। जी। ये बताइए सर, चूंकि आपका एक लंबा कार्यकाल रहा है मुख्यमंत्री के तौर पर, कुछ विषयों पर मैं आपकी राय चाहता हूँ। अभी हम अक्सर ये अपडेट देखते हैं कि फलाने राज्य का केंद्र से टकराव हो गया, जैसे अभी वेस्ट बंगाल का चल रहा है आईपीएस के ट्रांसफ़र को लेके, सीबीआई को दी जाने वाली कंसेंट को लेके टकराव रहता है, कभी छत्तीसगढ़ का कभी कोई एग्जाम्पल आता है। 2010 में आपने भी सीबीआई को जो जनरल कंसेंट दिया था उसको वापस लिया था, क्या वजह थी उसकी? आपको लगता है कि केंद्र सीबीआई को ऐसे चलाता है जैसे वो होम मिनिस्टर का थाना हो?
मेरा लंबा अनुभव से मैं इतना बताना चाहूँगा आपको, मेरा एक राय रखना चाहता हूँ। कोई भी सरकारें हिंदुस्तान में जब आसीन होती हैं तब वो सरकार को सबसे पहले सोचना चाहिए, मैं हिंदुस्तान का सरकार हूँ, और हिंदुस्तान, संपूर्ण हिंदुस्तान हमारा देश है और इस देश को विकास करने के लिए हर गांव का, हर तबका का, हर व्यक्ति का विकास होनी चाहिए, तब हिंदुस्तान का विकास होगा। इस तरह सोच के काम करना चाहिए। लेकिन ये सोच आज तक स्पष्ट नहीं है। मैं मेरा अनुभव कहता स्पष्ट नहीं है। इसीलिए आज ये सारी चीज़ें जो हो रहा है, जैसा जैसे हमारा देश का फेडरल सिस्टम है, संघीय ढांचा है, वो संघीय ढांचा को आज तक सही प्रकार से सदुपयोग नहीं हुआ है, अथवा ये संघीय ढांचा आज तक भी एक ढांचा के रूप में रहा है, लेकिन कार्यान्वयन नहीं हुई है, कार्य नहीं हुई है। जैसा मान लीजिए कहीं भी सरकार जब बन जाती है कहीं भी, तो वो सरकार है कहीं भी बन जाती है, तो भारत सरकार इतना देखना है कि वो सरकार सही ढंग से बना है, बनी है या नहीं बनी, वो देखने का काम है भारत सरकार का। सही काम कर रही है या नहीं कर रही, वो देखने का काम है। लेकिन उस उसकी उसके सिवा उस राज्य को विकास करना भारत सरकार की भी जिम्मेवारी है, सेंट्रल गवर्नमेंट का भी। तो इस तरह का एक अभी तक दृष्टिकोण स्पष्ट नहीं है।
सीबीआई के मसले पर आपकी क्या राय है?
अब सीबीआई के मसले पर इसको पॉलिटिकल इस इसको पॉलिटिकली यूज नहीं करना चाहिए, बस इतना ही मैं चाहता हूँ।
आपने क्यों कंसेंट वापस लिया 2010 में? आपको लग रहा था कि पॉलिटिकली यूपीए गवर्नमेंट यूज कर रही थी या कर सकती थी, इसलिए आपने वापस लिया? क्योंकि आपके विरोधी कहते हैं कि आप कहीं ना फंस जाएं उसकी जांच में, इसलिए आपने ऐसा बतौर मुख्यमंत्री प्रोविजन कर दिया कि सीबीआई घुसे ही ना राज्य में।
मैं आपको बताना चाहूँगा कि यूपीए गवर्नमेंट मेरे खिलाफ में सीबीआई को दुरुपयोग करना चाहती थी, मेरी सरकार के खिलाफ में, इसलिए उसको वापस किया,
अच्छा, क्यों Manmohan सिंह ऐसा क्यों करना चाहते थे? क्या नाराजगी थी उनकी या सोनिया गांधी की आपसे
क्योंकि सिक्किम के जितना भी राष्ट्र विरोधी सोच वाले लोग हैं वो हमेशा मेरे खिलाफ में थे और वो लोग हमेशा कांग्रेस के साथ में जाके कांग्रेस सरकार को गुमराह कर देते थे दिल्ली आके।
दिल्ली आकर?
और ये बात अभी सरकार में कांग्रेस सरकार जाने के बाद में उन लोग ने रियलाइज किया है। अभी वही शक्ति वर्तमान सरकार को भी गुमराह कर रही हैं। हमेशा कोशिश करते हैं, किताब लिखते हैं, हमेशा कुछ ना कुछ यहाँ का बताते हैं और वो और, और उन लोग उन लोग को बात यहाँ पर सुनी जाती है।
जी।
और ये सबसे बड़ा विडम्बना है। आपको एक बात बताऊं मैं, सिक्किम मर्ज करने वाले हम लोग हैं और सिक्किम मर्ज करने वाले जितना भी नेपाली भाषी हैं और भुटिया भाषी हैं, लेप्चा भाषी जो भी हैं, और हमारे खिलाफ में यहाँ पर दिल्ली में आके हमेशा जो प्रो इंडिया इंडियन थे, प्रो इंडियन अभी भी हैं, जो भारत के पक्ष में काम करते, उसके खिलाफ में यहाँ आकर हमेशा गुमराह करते हैं।
जी। हम्म। आपने किताब का जिक्र किया चामलिंग साहब, एक लेखक हैं सोनम वांगदी, उन्होंने आपके ऊपर एक किताब लिखी है Pawan Kumar Chamling the greatest fraud in history.
वही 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 वही
तो आप काउंटर क्यों नहीं करते इन पॉलिटिकल आरोपों को?
ये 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 किताब लेके ये घर घर घुमाए, ये हर यहाँ पर आए।
हम्म।
एक बार मुझे प्रधानमंत्री जी ने भी पूछा, मुझे मोदी जी ने,
मोदी जी ने? जी।
आपको क्यों पसंद नहीं करते करे। मैंने उस बारे में इसका लंबा बात हो, हो सकता है साहब, मैं क्या बताऊं इसे बोला। मैंने नहीं बोला, ज़्यादा नहीं बताया क्योंकि प्रधानमंत्री को टाइम ही नहीं होता है। तो आज जित, जितना ये कर रहे हैं ये लोग, आज ये घूमते रहते हैं। और इसको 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 पहले सीबीआई लगा था, मैंने चीफ सेक्रेटरी इसको बनाया, उसको सीबीआई लगने के बाद उसने खुद चीफ सेक्रेटरी उसने छोड़ा, तो उसी से ये लोग
हाँ। तो वो खुन्नस ये किताब लिख के निकाल रहे हैं।
नहीं लिखता, अभी लिखता, अभी भी लिखता होगा, लेकिन ये चीज़ है ना, लिखने वाले लिखते हैं, भारत सरकार को देखना है ना कि कौन क्या कर रहा है। मैं तो मेरा कोई प्रश्न नहीं है, मैं, मैं मेरे लिए क्या है, मैं तो मुख्यमंत्री था, जनता ने वोट नहीं दिया, मैं हार गया, ठीक है तो। लेकिन सिक्किम को नहीं हारना चाहिए, सिक्किम की लोग नहीं हारना चाहिए, ऐसे लोगों के बात सुन के सिक्किम को नहीं हराना चाहिए, सिक्किमी लोगों को नहीं हराना चाहिए। बात तो ये, हिंदुस्तान को नुकसान नहीं होना चाहिए, देश को नुकसान नहीं होना चाहिए। जैसे हम लोग ने सिक्किम को इंडिया में मर्ज किया, ये सबको देखकर हमें दर्द होता है कि जिसने सिक्किम के, जिसने भारत को, भारत में सिक्किम को शामिल किया और सिक्किम को राष्ट्रीय अखंडता के लिए, सुरक्षा के लिए, सार्वभौमिकता के लिए इतना बड़ा योगदान दिया, उसके खिलाफ में ऐसे इन्हें चुने गिने चुने लोग जो राष्ट्र विरोधी लोग आके किताब लिखकर यहाँ घूमते हैं ट्राइबल के नाम में।
वो लोग ये कहते हैं कि जैसे ही पवन कुमार चामलिंग के कर, पॉलिटिकल करप्शन की बात होती है, वो तुरंत इस चीज़ की आड़ लेने लगते हैं कि साहब मैं तो उन लोगों में शामिल हूँ जिन्होंने सिक्किम के भारत में मर्जर के पक्ष में काम किया। तो उनका कहना है कि ठीक है आपने काम किया होगा, लेकिन उसकी वजह से ये कवर अप नहीं हो जाता। और वो ये भी कहते हैं कि शायद इसीलिए बीजेपी ने 2019 के बाद से सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा को अपना टैक्टिकल सपोर्ट दिया है और चामलिंग साहब से किनारा कर लिया है। सत्य है ये बात?
नहीं, आज तो सत्य है जो मैं अभी सरकार में नहीं हूँ, ये तो सत्य है।
एनडीए का हिस्सा हैं आप?
एनडीए के हिस्सा हूँ, लेकिन किनारा तो हूँ ना, सरकार में नहीं हूँ। इस विषय में क्या दो राय, दो राय नहीं है।
एक पूरी बातचीत में अब हम लोग लगभग आखिरी पड़ाव में हैं बातचीत के, दो तीन चीज़ें मैं सर और जानना चाहता हूँ आपसे। आ, लोग जब आपकी तारीफ़ कर रहे थे इस इंटरव्यू की रिसर्च के दौरान तो ये कह रहे थे कि चूंकि पवन कुमार चामलिंग बहुत मॉडेस्ट बैकग्राउंड से आते हैं, गरीब पृष्ठभूमि से आते हैं, उन्होंने उस गरीबी को देखा है, उस मुश्किल को देखा है, इसलिए जब पॉलिसीज़ फॉर्मुलेट करते हैं या लोगों से कनेक्ट करते हैं तो वो बहुत इफेक्टिव होता है। पर उन्होंने एक बात और जोड़ी, उन्होंने कहा कि वो अपनी इस पृष्ठभूमि के बारे में बात करने में कई बार बहुत सहज नहीं होते हैं। एक पत्रकार से चर्चा हो रही थी, वो बोले कि हमने उनके प्रोफाइल में लिख दिया कि चामलिंग साहब राजनीति में आने से पहले चौकीदार थे, तो वो बिफर गए, नाराज़ हो गए चामलिंग साहब इस बात पे, जबकि उन्होंने, और वो पैरेलल ड्रॉ कर रहे थे नरेंद्र मोदी के साथ कि आप दोनों लोगों का करियर देखिए, दोनों लोग कंट्रोल रखते हैं, अपने नाम पर वोट मांगते हैं, लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे, अब मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, और दोनों लोग एक मॉडेस्ट बैकग्राउंड से आते हैं। मोदी जी को तो कभी संकोच नहीं रहा कि हाँ भाई ठीक है, मैं चाय बेचता था, मेहनत से कमाता था। आपको कुछ ऐसा कभी जिच रहा क्या?
नहीं, मैं चौकीदार नहीं था।
तो वो गलत बात कही जाती है आपके बारे में, इसलिए आप नाराज हुए?
गलत बात है। नहीं, गलत बात तो कहा है, इसलिए मैं नहीं, चौकीदार नहीं था।
अच्छा,
सब जानते हैं चौकीदार नहीं था।
हाँ। दूसरी बात वो कहते हैं कि <clears throat> टेम्परामेंट को लेके बाद के दिनों में उन्होंने कहा शुरू में तो वो बड़ा सुनते थे, लेकिन बाद के दिनों में बहुत सिलेक्टेड लोगों की सुनते थे, जिसको हम बोलते हैं ना कि एक सफल राजनेता ज़मीन पर हुई फुसफुसाहटों को सुन सकता है, जो आपने लंबे समय तक सुनी इसलिए सत्ता में रहे, लेकिन आखिरी के पाँच बरस में वो जो ग्राउंड पर रिजेंटमेंट था वो आप तक नहीं पहुंच पा रहा था। आपको ऐसा लगता है?
ऐसा हुआ होगा।
क्या वजह रही?
मैंने बोला मैं बहुत ज़्यादा विश्वास कर, कर दिया था लोगों को,
आसपास के लोगों से,
उन लोगों ने धोखा दिया।
एक ये जानना चाहता हूँ सर, इतने लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे, बैलेंस कैसे बैठता है पॉलिटिक्स और परिवार के बीच या पॉलिटिक्स और पर्सनल इंटरेस्ट के बीच? क्या है आपके पर्सनल इंटरेस्ट, हॉबीज, क्या वक्त निकाल पाते थे उनके लिए मुख्यमंत्री रहते हुए?
बुरे जैसे पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स एक ये बहुत बड़ा विडम्बना है राजनीति में आ, रहना और राजनीति करना।
जी। हम्म।
गलत चीज़ को ज़्यादा लोग सुनते हैं, गलत चीज़ को ज़्यादा उछाली जाती है, चर्चा करते हैं।
ज़्यादा चर्चा करते हैं, बढ़ाते हैं।
मैंने अच्छा भी काम किया है, ऐसी बात नहीं है, अच्छा काम किया है, बहुत उदाहरणीय काम किया है मैंने।
जैसे हम एजुकेशन सेक्टर का जिक्र नहीं कर पाए, मुझे बड़ा अचरज होता था कि ये देश भर की जो यूनिवर्सिटीज हैं ये सिक्किम में जाके कैंपस क्यों खोलती हैं, क्या थी पॉलिसी ऐसी?
अब यूनिवर्सिटी के बारे में मैं अब अब क्या कहूँ, मैंने सात यूनिवर्सिटी वहाँ पर इस्टाब्लिश किया। मैंने सेंट्रल यूनिवर्सिटी से लेकर आरएसएम यूनिवर्सिटी, सात यूनिवर्सिटी सिक्किम में इस्टाब्लिश हैं। और दो यूनिवर्सिटी मैंने स्टेट यूनिवर्सिटी बनाई, दो यूनिवर्सिटी, बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी और स्टेट यूनिवर्सिटी, ये हो गया आठ। और मैंने संस्कृत महाविद्यालय बनाया, इंडिया में नॉर्थ ईस्ट में फर्स्ट संस्कृत महाविद्यालय। और योगा क्लास में कंपलसरी स्कूल में इम्प्लीमेंट करने वाला पहले मुख्यमंत्री हूँ, फर्स्ट मैंने किया ये।
वेरी गुड,
गौ हत्या मैंने सबसे पहले सिक्किम में बंद किया, नॉर्थ ईस्ट में गौ हत्या बंद की। और मैंने दो गौशाला बनाई, दो गौशाला। ये सब जो मैंने काम किया वहाँ पर ये, और ये सब मैंने क्यों किया, ये एक हमारा हिंदुस्तान का अस्मिता है, इसको बचाने के लिए मैंने काम किया। और सिक्किम में एक भारत में बाद में सिक्किम भारत में मर्ज हुआ, भारत स्वतंत्र होने के अट्ठाईस साल बाद में। इसके कारण से हमें चार पंचवर्षीय योजना भी हमें नहीं मिला, नहीं पांच पंचवर्षीय योजना हमें नहीं मिला।
शुरुआत की जी।
और नॉर्थ ईस्ट में भी हम 2006 साल में हमें मान्यता मिली, जबकि नॉर्थ ईस्ट दो उन्नीस सौ इकहत्तर साल में हुआ वो गठन हुआ था। तो ये सब होने के बाद में भी सिक्किम सबसे ज़्यादा विकास करने वाले राज्य है, देश का थर्ड रिचेस्ट स्टेट है, थर्ड, और नॉर्थ ईस्ट का फर्स्ट है। हमारा पर कैपिटा इनकम तीन तीन लाख इकहत्तर हजार, इकहत्तर हजार, ये सब कुछ है।
हाँ, मैंने जिक्र किया उसका
तो आपको ये बताओ, तो इस तरह से मैंने सिक्किम में एजुकेशन में मेरा प्रायोरिटी था एजुकेशन में सबसे ज़्यादा काम करना, क्योंकि आज हम लोग क्यों पीछे हैं, हम हम लोग क्यों पीछे हैं, हमारा देश क्यों पीछे है, क्योंकि हम एजुकेशन में पिछड़ा हुआ देश है। तो सिक्किम क्यों पीछे है, हम एजुकेशन में पिछड़ा हुआ देश है, राज्य है, इसलिए हम पीछे। इसलिए मैंने एजुकेशन में ट्वेंटी परसेंट मैंने ये बजट मैंने खर्च किया, ट्वेंटी परसेंट शिक्षा पे ट्वेंटी परसेंट वो मैंने किया।
शिक्षा पे।
और कॉलेज तक फ्री एजुकेशन है मैंने किया, हिंदुस्तान में कॉलेज तक फ्री एजुकेशन सिक्किम में है। फिर दूसरी बात है सिक्किम में कि क्लास एट तक के विद्यार्थियों को यूनिफॉर्म दी जाती है, खाता कॉपी दिया जाती है, किताब दिया जाते हैं, यूनिफॉर्म, रेन कोट फ्री में।
ऐसा हम वहाँ पर करते हैं। और जो हायर स्टडी में जाते हैं, जैसा हार्वर्ड में किसी विद्यार्थी ने मान लीजिए एडमिशन उसको मिला तो सरकार पढ़ाती है, वो हंड्रेड परसेंट खर्च देती है बीस बीस यूनिवर्सिटी में। और क्लास फाइव में पढ़ने वाले, सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को सिक्किम सरकार प्राइवेट स्कूल में ले, ले जाकर सब खर्चा देकर पढ़ाती है। ऐसा योजना मैंने किया कि इतना ज़्यादा एजुकेशन फोकस दिया और इसी कारण से सिक्किम देश का थर्ड लिटरेट स्टेट है, थर्ड लिटरेट स्टेट। हमारे सिक्किम की लिटरेसी रेट है ninety six point seventy two percent, ये भी हमने किया। और हेल्थ सेक्टर में मैंने बहुत बड़ा काम किया, कोई चर्चा नहीं करते। ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट के बाद में सबसे बड़ा गवर्नमेंट सेक्टर के हॉस्पिटल सिक्किम में बनी है, मैंने बनाया वो एक हज़ार दो बेड का मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल मैंने सिक्किम में बनाए। और हेल्थ फ्री है, up to college health free है सभी को। और दिल्ली में मैंने बीमार लोगों को रहने के लिए घर बनाए यहाँ पर हाउस कास्ट में। आप जब देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश का वहाँ पर नहीं है, कोई बड़ा स्टेट का वहाँ पर ऐसा बीमार लोग रहने के लिए घर नहीं है, मैंने वहाँ बनाया।
जैसा सिक्किम का है जी,
तो इस तरह से बहुत से उदाहरणीय काम काम वहाँ हमने किया है। तो इस बारे में तो कोई चर्चा नहीं करते हैं कि चामलिंग ने क्या किया है, तो हमेशा बुरा ही बोलते हैं
कमियां गिनवाते रहते हैं आपकी।
जी।
अच्छा, एक चीज बताइए, ये जो मूल सवाल था कि ये तो पॉलिटिक्स की बात हो गई, इससे इतर जैसे हम जानते हैं आप कविताएं लिखते हैं, कोई आप कविता सुनाना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
छोटा प्रदेश है सिक्किम, लेकिन दिल बड़ा है। पर्वत शिखर कंचनजंगा कैसे अकेला खड़ा है। दर्द और आंसुओं को छिपा कर भी हम हंसते हंसते जीते हैं, हम हंसते हंसते जीते हैं। अपने को मिटा कर भी हिंदुस्तान के लिए जीते हैं, देश के लिए जीते हैं।
तो आप कविताएं नेपाली भाषा में लिखते हैं?
नेपाली भाषा में।
नेपाली जो आपकी मातृभाषा है।
मेरा कविता संकलन पांच संकलन है कविता का, पांच किताब।
अच्छा, और आपका तखल्लुस है किरण है, पवन चामलिंग किरण, तो इसकी क्या कहानी है ये नाम रखने की?
हाँ, किरण। और इसकी कहानी है कि पहले पवन चामलिंग नाम के लोग लिखने वाले और दो, दो लोग थे, तो मैंने उन लोग से अलग पहचान के लिए मैंने पवन चामलिंग किरण लिखा।
अच्छा, थोड़ा अलग कैसे दिखे?
और किरण का नाम प्रकाश है, अच्छी चीज़ है, तो उसे भी मैं प्रेरणा लेता हूँ कि मैं किरण बनना है करके।
हमारे देश के प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, वो भी कविताएं लिखते थे। कभी आप लोगों की चर्चा हुई साहित्य को लेके?
अटल बिहारी वाजपेयी की कविता संकलन मैंने नेपाली में अनुवाद किया।
अरे वाह, मेरी इक्यावन कविताएं का।
और मैंने जी इक्यावन कविता मैंने अनुवाद की हिंदी में, नेपाली में, और उसको मैंने प्रकाशित की। और मैंने खुद ले जाकर 200 कॉपी उसको दिया नेपाली में, और मैंने उसको खूब बांटा, बिक्री किया।
वाजपेयी साहब को। जी जी।
तो वाजपेयी जी खूब हंसे, वो बोल रहे थे मैं नेपाली मेरे दोस्तों को दूंगा कर, तो मैंने दिया था।
<laughs> एक बात बताइए सर, जब आप पहली दफा मंत्री बनते हैं तब Rajiv गांधी प्रधानमंत्री थे, जब आप पहली दफा मुख्यमंत्री बनते हैं तब Narasimha Rao थे, तो मेरे ख्याल से छः सात एक प्रधानमंत्री आपने देख लिए। थोड़ा उनके बारे में कुछ बताना चाहेंगे, कैसी थी उनकी डीलिंग आपके साथ, आपके व्यक्तिगत ताल्लुकात कैसे थे Narasimha Rao साहब के साथ, वाजपेयी साहब, देवेगौड़ा गुजराल साहब, इनका तो हालांकि छोटा कार्यकाल रहा, फिर Manmohan सिंह और नरेंद्र मोदी, एक एक करके अगर आप बता सकें कुछ इनके बारे में।
Rajiv गांधी Rajiv गांधी प्रधानमंत्री थे तो हम एक डेलीगेशन गए थे, तो डेलीगेशन में मुख्यमंत्री नरबहादुर भंडारी जी ने हमको ले गए वहाँ पर दिल्ली में।
दिल्ली,
तो एक एक हमारे मेमोरेंडम याददाश्त पत्र प्रधानमंत्री को दे दी गई हमारे नेता मुख्यमंत्री भंडारी जी ने। तो भंडारी जी वो Rajiv गांधी ने देखा और Rajiv गांधी ने Rajiv गांधी चेयर में नहीं बैठा, देखा और भंडारी को देखा और उसने बोला okay Bhandari, thank you, I will talk to my cabinet colleagues and and let you know, thank you करके चला गया।
बैठने को भी नहीं कहा।
और नहीं कहा, अरे मैं तो देखता रह गया, अरे भाई क्या बात है, फिर चला गया वो। तो उसके <laughs> बाद में फिर हमारा मुख्यमंत्री जी ने बोले, भंडारी जी ने चलो, फिर उसके पीछे पीछे हम हो गए। और मैंने उस दिन लगा कि ये क्या है, हम कहाँ से आए और क्यों आए, ऐसा क्या। उसके बाद में फिर मैं मुख्यमंत्री बन गया। तो पीवी Narasimha Rao जी से मैं मिला। तो प्रधानमंत्री निवास में सात बजे शाम को बुलाए थे। तो उसने मुझे कहा कि देखो तुम अच्छे होंगे इसलिए तुम जीत के आए, अच्छा काम करो, अच्छा पॉलिटिशियन देश को भी चाहिए, राज्य को भी चाहिए, पॉलिटिक्स करना बहुत मुश्किल है, होशियार करके काम करना। और उसने कहा अब सिक्किम में संग्राम संग्राम अंग्राम नहीं चलेगा और तुम्हें क्या मदद चाहिए मिलते रहेंगे, मुझे बताना, मिलते नहीं मुझे बताना। फिर दूसरा शब्द, फिर उसके बाद में मैं हाथ जोड़ के चला गया, नया मुख्यमंत्री था, नाइनटीन नाइन्टी फाइव की बात है। तो प्रधानमंत्री जी ने, पीवी Narasimha Rao ने, मैंने जो मेमोरेंडम दिया था, याददाश्त पत्र दिया था, उसका तेरह पेज का रिप्लाई दिया।
अच्छा।
तेरह पेज का, इतना लंबा रिप्लाई किसी प्रधानमंत्री ने मुझे नहीं दिया।
हम्म।
मैं सात प्रधानमंत्री से मैं काम किया। उसके बाद में मैं फिर जब तक थे मैं मिलता था और मुझे
पसंद करते थे राव साहब आपको,
और उसने जब फर्स्ट मेरा बजट मेरा मुझे बजट दिया प्लानिंग कमिटी जिसके बाद तो मुझे 41 परसेंट ज़्यादा बजट दिया, इंक्रीज दिया।
इंक्रीज दिया,
तो उस टाइम में मेरा सिक्किम का बजट था 120 करोड़,
हम्म
120 करोड़। आज आज बोलते हैं ना लोग चोरी किया, खाया, ये किया, हजार करोड़ खाया, ऐसा बोलते हैं ना। 120 करोड़ था बजट। मैंने फर्स्ट जब 95 में मैं सिक्किम का मुख्यमंत्री बना था उस टाइम में प्लानिंग प्लान का बजट था 120 करोड़, टोटल था 330 करोड़ का बजट।
हम्म।
कभी इस बारे में सोचना चाहिए कि ऐसा बजट से सिक्किम को मैंने कहाँ पहुँचाया। लेकिन
तो ये तो राव साहब की बात हो गई।
उसके बाद में फिर फिर राव साहब से मेरा बात हुई, बात मिलता रहा।
देवेगौड़ा साहब से भेंट हुई थी?
फिर गए, फिर देवेगौड़ा से मैं मिला।
हम्म।
देवेगौड़ा से मैं तीन बार मिला और उसका मैंने दो मीटिंग अटेंड किया और मीटिंग में वो सो जाते थे।
अच्छा।
दोनों मीटिंग में अटेंड किया, दोनों मीटिंग वो सो जाते थे। और हमेशा एक ही बात वो बोलते थे जब मिलता था, मैं मेमोरेंडम में देता था, बोलता था कि हमेशा बोलते थे, Mister Chamling I will not let you down.
I will not let you down, हर बार यही डायलॉग रिपीट,
हाँ, यही यही दो बार मिला, दो बार इसी बोला उसको चैम्बर में। <laughs> सेकेंड टाइम में मैंने बोला उसको कि साहब आप सिक्किम एक बार आइए, तो उसने बोला okay Mister Chamling I will not let you down, वही दिया।
फिर से वही जवाब।
फिर वो नहीं आया।
हाँ।
और उसके बाद में फिर प्रधानमंत्री
गुजराल साहब से मुलाकात हुई?
गुजराल साहब बहुत बहुत अच्छे अच्छे आदमी थे, बहुत अच्छा बोलते थे, बहुत प्यार से बोलते थे, मुझे अच्छा लगता है वो।
छः आठ महीने का ही थे। हाँ।
काम किया करे ना करे, बहुत अच्छे आदमी थे, बहुत प्यार से बोलते थे।
हम्म
और मुख्य प्रधानमंत्री से जाने के बाद में मैं सीएम के रूप में मिलता रहता था।
हम्म।
वो बहुत अपने भाई की तरह बहुत खुले दिल से मिलते थे। वो जब उससे मिलता था तो बिल्कुल पॉजिटिव वाइब आता था।
पॉजिटिव वाइब आता था इंद्र कुमार गुजराल साहब।
हाँ, बहुत बहुत पॉजिटिव अच्छा आदमी थे।
अटल बिहारी वाजपेयी साहब, कविताओं का तो आपने बताया ही, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के तौर पे कैसा था?
और अटल बिहारी और अटल बिहारी बात और अटल बिहारी वाजपेयी जी से मेरा बहुत अच्छा ताल्लुका था। मुझे बहुत मुझे प्यार करते थे वो।
हम्म। घर पे भोजन करवाया कि नहीं, मालपुए खिलवाए कि नहीं आपको?
जो आ, नहीं भोजन नहीं कर नहीं नहीं कराया, लेकिन अच्छा आदमी थे वो, बहुत अच्छा बोलते थे, कम बोलते थे, बहुत अच्छा बोलते थे।
और प्रधानमंत्री के तौर पर खूब सहयोग दिया आपको?
हाँ हाँ दिया, खुद भी दिया, बहुत तो नहीं लेकिन दिया जितना कर सकते थे। और जब मैं बोलता था उसने मुझे शायद पसंद करते थे। एक बार मुझे उसने ऐसा भी कहा था कि नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में कोई अच्छा आदमी नहीं है, तुम कभी सोचो सेंटर में आने के लिए, ऐसा बोल रहे थे।
मंत्री के तौर पे।
आ, पता नहीं क्यों ऐसा सोचो बोला था, सेंटर में आने के लिए सोचो, ऐसा बोले थे। जब सिक्किम में विजिट करने आए थे, मैंने मैंने बोला नहीं साहब मैं यहाँ ठीक ही हूँ, अब क्या छोटा आदमी हूँ सिक्किम में, जब तक लोग रखते हैं रहूँ यहाँ रहूँगा साहब, ऐसा मैंने बोला। तो मैं जब बोलता था बहुत वो सुनते रहते थे, मैं जब बोलता था। तो एक दिन वहाँ पर एक बड़ा मीटिंग में हम दोनों साथ में थे सिक्किम में, तो मैं बोल मैंने सबसे पहले उसको स्वागत की बात की, तो मैंने एक शब्द उसमें उससे उसके आगे रखा कि मैंने जितना सारी यहाँ मांगे रखी हैं सिक्किम की जनता की ओर से, तो माननीय प्रधानमंत्री वाजपेयी जी यथाशक्ति हमें मदद करे, मैंने बोल दिया। <laughs> उसके बाद में उसके उसके उसने बोला, तो उसने <laughs> बोलते सबसे पहले बोला मैं चामलिंग को बहुत धन्यवाद देता हूँ क्योंकि उसने बहुत बड़ा मुझे रिलीफ दिया यथाशक्ति बोल के। <laughs> ऐसा उसने बोला। तो फिर आ, उसके बाद में मेरे मांग में उसने एक तो तीन सौ करोड़ रुपए पैसा सैंक्शन किया
अच्छा,
एक सड़कें बनाने के लिए, और मैंने मांग तो रखा था शायद दो हज़ार दो हज़ार करोड़ तक का, लेकिन उसने तीन सौ करोड़ रुपये सैंक्शन किया। लेकिन फिर बाद में ये विडम्बना रही कि कांग्रेस सरकार आई, सरकार बदल गई, और तीन सौ करोड़ हमें नहीं मिला, फिर वो नहीं मिला,
ओहो, तो आपने कहा नहीं Manmohan सिंह जी से कि भाई ये हमें अलॉट कर चुके हैं प्रधानमंत्री जी, क्यों नहीं रिलीज किया?
नहीं दिया, नहीं दिया, वो नहीं दिया। हमारे ये एक हिंदुस्तान में ये ये एक
गड़बड़ी है,
गड़बड़ी तो नहीं कहूँगा, ये एक नहीं, इसको इसको गड़बड़ी नहीं कहना चाहिए।
गड़बड़ी ही है। एक पॉलिटिकल आपकी इंक्लिनेशन एक तरफ है, लेकिन डेवलपमेंट का फंड रोकना
हमारा ये मानसिक समस्या है, हमारा दिल बहुत छोटा है, हम देश के लिए काम नहीं करते, अपने लिए करते हैं, अपने पार्टी के लिए कर, राजनीति के लिए, पार्टी के लिए करते हैं ना।
राजनीतिक स्वार्थों के लिए कर। Manmohan सिंह जी से मुलाकात हुई आपकी?
उसके बाद में फिर <laughs> Manmohan सिंह आ गए, उसको मैंने पहले मंत्री के मिला था। जब मंत्री थे तो मैं 95 में उससे मिलने गया था, वो फाइनेंस थे।
अच्छा, तब वो फाइनेंस मिनिस्टर थे राव साहब की कैबिनेट में। जी,
तो उस दिन जाके मैं दंग रह गया कि उसने सुबह गया था तो उसने मैंने खाना, उसने मैं ब्रेकफास्ट में बुलाया, चलो ब्रेकफास्ट खाओ।
अरे मुझे डर भी लगा, अब फाइनेंस मिनिस्टर है, वर्ल्ड बैंक से आए हैं, बहुत विद्वान आदमी, तो फिर मैं उसके साथ में बैठ गया। तो खाना लेकर Manmohan सिंह का मिसेस आ रही थी मैडम।
जी, गुरशरण मैम।
अरे बाप रे, वो लेकर खुद आती हैं, वो पूरी लेकर सब्जी लेकर आती है, काम करने वाले कोई भी नहीं।
हाँ,
अब मैं तो अजीब लगा, बाप रे, इतना बड़ा आदमी, इतना विद्वान आदमी, इतना देश का वित्त मंत्री, फिर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं, बाहर से पढ़े हैं, कहाँ से पता नहीं, वो पढ़े हैं, बहुत विद्वान आदमी।
देश का वित्त मंत्री,
तो वो ऐसा देता, वो खुद मिसेस लेकर आती पूरी, तो खाया। मैं इतना दिल से मैं तो कृतज्ञ हुआ, बहुत मेरा मेरा बहुत श्रद्धा बढ़ गया, बहुत श्रद्धा बढ़ गया।
जी, और प्रधानमंत्री के तौर पे
तो मैंने सोचा कि ऐसा आदमी भी हिंदुस्तान में आए करके मैं मुझे नहीं सोचा था। मेरा हिंदुस्तान <laughs> के लोगों के ऊपर से मेरा विचार बदल गया। तो मैं सोचा ऐसा नहीं है,
पर्सनल इंटीग्रिटी बहुत है
ऐसा है बाप रे। फिर प्रधानमंत्री बन गए तो प्रधानमंत्री के रूप में मैं इससे मिला कि मैं आपको आज बताऊं ये कि वो प्रधानमंत्री ने हमेशा मुझे सम्मान किया है। एक बार सिक्किम आए थे तो सिक्किम आके उसने इलेवन नाइनटीन टू थाउजेंड इलेवन में जब एटीन सितंबर में वहाँ पर बहुत बड़ा भूचाल आया था, अर्थक्वेक, वो आए और भूचाल आते उसने टेलीफोन किया।
जी,
मैंने बोला जी भूचाल आए, अब क्या करें, मैं इसको अभी कर रहा हूँ, संभाल रहा हूँ। फिर उसने टेलीफोन में मुझे कहा कि चामलिंग जी क्या बताओ, तुम बताओ, क्या मैं आ जाऊँ अभी या मैं थोड़े बाहर जाना है, बाहर जाके आ जाऊँ, तो बाहर भी फिक्स है मेरा प्रोग्राम विदेश में। मैंने बोला साहब नहीं, विदेश का कैंसिल मत करिए, आप जाइए, वो एक देश का, देश के लिए आप जा रहे हैं, वो वो देश में फिर क्या होगा, फिर नहीं जाने चाहिए, तो आप जाइए, आप अपसेट मत करिए वो प्रोग्राम। तो फिर वो चला गया। फिर बाहर जा, जा, जाने जाने के बाद में आने के कल है आ गया एक सेकेंड में, आके एक हज़ार करोड़ रुपये सैंक्शन किया उसने। और उसने मुझे बताया कि देखो चामलिंग, अब और क्या क्या मदद चाहिए आपको मुझे बताना, कंटिन्यू ट्रस्ट में रहना। और खुद उसने अपने गाड़ी में चला, हेलीकॉप्टर से, हेलीपैड से लेकर मेरे उसके गाड़ी में मुझे लेकर आए, रास्ते में बात करते आए, चामलिंग क्या क्या करना है बताओ, आ, ऐसा बताए।
अच्छा, एक चीज़ बताइए कि ये जैसे अभी आपने कहा कि साहब Manmohan सिंह साहब ऐसे थे वैसे थे, और थोड़ी देर पहले आप कह रहे थे कि जो Manmohan सिंह की सरकार में सीबीआई जो थी वो मुझे फंसाने की कोशिश कर रही थी, या Manmohan सिंह की सरकार आई तो जो वाजपेयी साहब ने 300 करोड़ रोक लिए थे, दिए थे, वो रोक लिए। तो ये तो दो पैरेलल चीज़ें हो गई, मतलब वो व्यक्ति अच्छे थे लेकिन प्रधानमंत्री के तौर पर फिर ये ऐसे फैसले क्यों लिए जा रहे थे?
ये जो जो सीबीआई की मामला है ना, ये तो कोर्ट से किया था, कोर्ट कोर्ट से। आ, नहीं ये नहीं ये तो कोर्ट कोर्ट में भी चल, कोर्ट में बहुत किया था केस ये भंडारी ने।
और ये सब करने वाले प्रधानमंत्री नहीं थे, कोई दूसरे आदमी थे, दूसरे लोग थे।
कांग्रेस के दूसरे नेता थे।
<laughs> दूसरे नेता लोग थे, पता नहीं <laughs> नहीं मैं पता नहीं, प्रधानमंत्री तो नहीं करते इसे, वो दूसरे लोग थे जो नेता लोग थे, खुद तो धमकी भी देते थे मुझे।
कौन नेता थे पता तो आपको सब है।
अब क्या नाम क्या बताऊँ, बहुत से धमकी देते थे।
किस तरह की धमकी देते थे?
अब जो सेंटर में तो देते हैं ना धमकी मुख्यमंत्री, तो
क्या कि पद से हटा देंगे?
ऐसा बहुत बोलते हैं कि जो मन में आए वो करते हैं ना। ऐसा कभी लगता है कि मुझे लगता था उस टाइम में कि हमें आदमी नहीं मानते थे ना, नहीं मानते उसको आकर के। ये है तो यही तो कमी है मेरे देश में।
क्या क्या जरा विस्तार से बताइए इसके बारे में,
नहीं ऐसा है ना, जैसे मान लीजिए उस टाइम में कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी थे एक, उसने आ, उसने मुझे बुला कर धमकी भी देते थे। ऐसे थे, ऐसे थे बहुत से, मतलब क्या बताऊँ, मतलब
क्या बोलते थे? कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी एक राज्य के मुख्यमंत्री को धमकी देते थे।
हाँ धमकी देते थे, क्योंकि ये है ना आ, क्या बताऊँ, ये
आप सीपी जोशी का जिक्र तो नहीं कर रहे हैं?
नहीं नहीं वो नाम नहीं बताऊंगा, कोई थे एक बता वो थे। और उसके उसने यहाँ तक मुझे बताई, अगर तुम कांग्रेस में नहीं आते तो दूसरा आ जाएगा, अगर नाम भी लेते दूसरा लोगों को भी, आ, आ, ऐसा ऐसा बताते।
तुम नहीं आओगे तो दूसरा आ जाएगा और हमारी सरकार बन जाएगी, ऐसा।
तो मेरा मतलब ये है कि ये सब कुछ मैंने झेला है, बहुत डर था। फिर एक बार ये हुआ ना, एक बार मैं आपको बताऊं, ये सब कांडा कब से शुरू हुआ कि जब मैं आ, आ, ये आर एस आर एस के एक प्रोग्राम में मैं गया था।
अच्छा, तो उससे ये चिढ़ने लगे।
जी, आर एस के प्रोग्राम में मैं गया था, सुदर्शन सिंह थे उस टाइम में, जी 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 थे, जी संघ चालक थे।
के एस सुदर्शन जब सरसंघ चालक थे तब की बात है,
तो मैं एक आर एस के मीटिंग में चीफ गेस्ट बन के गया, विद्या भारती का प्रोग्राम था, क्योंकि वो लोग तो मैं जानता था पहले से ही। तो जाने के बाद में इन लोग ने इतना सताया मुझे कि
मतलब ये 2009 के पहले की बात होगी, क्योंकि फिर तो मोहन भागवत जी आ गए थे।
जी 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 उन लोग ने इतना सताया सुदर्शन जी की।
हाँ, उसके बाद से यूपीए चिढ़ने लगा आपसे, कांग्रेस।
ये ये दो दो हज़ार दो साल की बात है, दो साल 2002 में।
2002
तो तब से कांग, वो कांग्रेस के बहुत से लोग ने मुझे गाँव में नहीं सताया उसने बहुत ज़्यादा। तो डॉक्टर Manmohan सिंह जब प्रधानमंत्री बने तब उस टाइम में उससे मेरे बहुत अच्छा फिर रिलेशन रहा था थे पार्टी में काफ़ी उन लोग, क्योंकि प्रधानमंत्री थे वो तो सही प्रधानमंत्री, पार्टी में जो भी करने वाले लोग तो वो दूसरे लोग थे।
प्रधानमंत्री से अच्छे संबंध थे, पार्टी के स्तर पर दिक्कतें थी जी। नरेंद्र मोदी जी के साथ कैसा अनुभव रहा आपका?
फिर फिर चले गए अब कांग्रेस सरकार, फिर
मुलाकात तो खूब हुई होगी।
आ गए फिर प्रधानमंत्री जी। तो प्रधानमंत्री मोदी जब आए तो उस टाइम में मुझे इतना खुशी लगा कि मैं व्यक्ति रूप में बहुत खुश था।
अच्छा, मुख्यमंत्री के तौर पे वो आपके राज्य में आए थे और प्रधानमंत्री हो गए।
तो जी तो बहुत खुश था क्योंकि उसका जो समय, जो उसने काम किया था मुख्यमंत्री में, हमारा जो जान पहचान थी, तो मैं सचमुच मैं पर्सनली पर्सनली बहुत खुश था मैं व्यक्तिगत रूप में। तो उसका शपथ ग्रहण में मैं आया था। शपथ ग्रहण के बाद में अंदर जाके ज़बरदस्ती जाके इतना लोग थे, तभी खादा लगाया था मैंने, खादा ऑफर किया था, तो मैं बहुत खुश था।
ये आप क्या बता रहे थे, ज़बरदस्ती जाके क्या?
नहीं, बहुत लोग थे ना, तो इतना लोग होते हुए ज़बरदस्त अंदर जाके उसको खादा लगाया मैंने जब प्रधानमंत्री शपथ ग्रहण के बाद में, तो सचमुच मैं खुश था।
हाँ जी जी जी। अच्छा, तो अभी आपकी मोदी जी से आखिरी बार कब मुलाकात हुई?
अभी मोदी जी से मेरा मुलाकात जब मैं मुख्यमंत्री जी चला गया उसके बाद में मैं मिलने आया था एक बार। अच्छा। और मिला और उससे बात
क्या कहा उन्होंने? इतना लंबा आपका कार्यकाल 25 बरस का, उसके बाद आप हारे थे तो?
नहीं, मैं वहाँ आया और प्रधानमंत्री जी को मिला और प्रधानमंत्री ने मुझे कहा था कैसा हार गया अभी, तो ऐसा बोला। मैंने बोला हार गया, अब हार गया तो क्या बताऊँ साहब, अब हारने के कारण एक तो एंटी इनकम्बेंसी हो सकता है और अभी का रूलिंग पार्टी है उसको सबसे सब सब सभी ने उसको मदद किया, ऐसे इनडायरेक्टली मैंने बोला मदद किया, और बाहर से भी आ, मदद किया, बाहर से भी इसको पैसा मिला, सब कुछ करके मिला, अब हार गया, तो ऐसा मैंने उसको कहा।
मतलब सीधे आपने नहीं कहा कि बीजेपी ने भी मदद की, तो क्या बोले वो?
और उसने ज़्यादा तो कुछ नहीं बोले, मिलते रहेंगे करके बोला। और फिर उसके बाद में मैंने एक ही बात कही कि मुझे सिक्किम में शांति से रहना है, मुझे मेरा सिक्योरिटी, मुझे सिक्योरिटी लिए मुझे आपका मदद चाहिए। और उसने ठीक है मदद करेंगे उसने बोला। और अमित शाह जी को मिलने के लिए कहा, अमित शाह से मैं मिला, अमित शाह जी को मैंने सब बताया कि मुझे सिक्योरिटी चाहिए, मेरा जान खतरे में है, क्योंकि ये वर्तमान सरकार है, इसका ट्रैक रिकॉर्ड आपको पता है, ये लोग ज़्यादा राजनीतिक आतंकवाद में विश्वास करते हैं और बहुत से लोगों का मारने का आरोप है इन सरकारों का। मेरी सरकार में भी इन लोग ने बहुत आदमी इन लोग को पार्टी ने मारा है, तो मेरा जान खतरा
आप एक बहुत गंभीर राजनीतिक इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि जो सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं प्रेम कुमार तमांग, उनकी पार्टी आतंकवादियों को क्या प्रश्रय देती है या पॉलिटिकल किलिंग्स में इन्वॉल्व है?
नहीं, वो लोग राजनीतिक
पॉलिटिकल मर्डर्स करते हैं वो लोग,
नहीं, वो लोग राजनीतिक आतंकवादी है, वो लोग राजनीतिक आतंकवादी, पॉलिटिकल पॉलिटिकल टेररिस्ट,
आतंकवादी हैं, राजनीतिक आतंकवादी, पॉलिटिकल टेररिस्ट। ये थोड़ा समझाएंगे टर्म क्या है सर?
पॉलिटिकल टेररिज्म, जब टेरर टेररिस्ट तो दो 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 प्रकार के होते हैं ना, एक तो एक तो आतंकवाद होते हैं, जैसे इंडिया में देश में एक सौ एक एक संगठन है इंडिया में आतंकवाद, और पॉलिटिकल टेररिज्म है, राजनीतिक ज्ञान के लिए अपोजिशन पार्टी को जिससे थ्रेट हो उसको उसको मार देना, पीटना, कुटना, पीटना, ये करते हैं।
जो देश की संप्रभुता के खिलाफ होते हैं।
और ये ये एसकेएम पार्टी भी ऐसे ही पार्टी है। एसकेएम पार्टी के ज़माने, एसकेएम पार्टी के कारण से बहुत लोग मरे मरे हुए हैं सिक्किम में। आरोप हैं, प्रमाण नहीं है, जेल अभी तक कोई नहीं गया है, लेकिन आरोप है उनसे, उसके ऊपर बहुत से आरोप है। एनके जैसे एनके एनके गुरुंग को उन लोग को उन लोग का आदमी ने मारा है ये फोर्थ मार्च nineteen two thousand fourteen को। अरुण राय को सेम डे मारा है fourteen March nineteen two thousand fourteen को। ऐसे बहुत से प्रमाण है सिक्किम में, सब लोग जानते हैं।
आप जिन 2014 के केसेस का सर जिक्र कर रहे हैं वो तो आपके मुख्यमंत्री रहते हुए हुए, इसका मतलब तो जांच में वो लोग दोषी नहीं पाए गए।
मेरे मुख्यमंत्री होते हुए नहीं, जांच हुआ, सब हुआ, कोर्ट की बात है ना, उसमें क्या कहूँ मैं तो। लेकिन उन लोग का आदमी इन्वॉल्व है, उन लोग की मीटिंग में मर्डर हुआ ना, उन लोग की मीटिंग में मर्डर हुआ तो कौन कौन मारेगा? आ, मैंने अभी हाल में और पहले भी जब मैं मुख्यमंत्री से गया तब तब भारत के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और और राज्यपाल को मैंने मांग की है और मेमोरेंडम मैंने चढ़ाया है उन लोग को। मैंने चिट्ठी मैंने भेज मैंने भेजी है कि मुझे सिक्योरिटी दिया जाए, मेरा जान खतरे में है,
तो आपने अभी कहा कि मोदी जी ने कहा था कि शाह साहब से मिली है, सिक्योरिटी नहीं मिली आपको।
नहीं मिले हुए, और मेरा लाइफ थ्रेट है, मुझे मारने की धमकी दे रही हैं, मुझे मेरे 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 जान खतरे में है करके मैंने मांग की है।
ये सत्तारूढ़ सरकार की दल की तरफ से मिल रही है धमकी, ये रूलिंग पार्टी की तरफ से खतरा है
और रूलिंग पार्टी से मेरा बहुत जान खतरे में है, इसलिए मैंने ये मांग रखा है।
जी।
मैंने अभी तो कोई रिस्पॉन्स रेस्पॉन्स नहीं आया है।
तो उस पर क्या रिस्पॉन्स आया?
और आपको बताना चाहूँगा कि एसकेएम पार्टी की वर्षगांठ मना रही थी चार तारीख फरवरी 2020 में, उसी सभा में मुख्यमंत्री ने घोषणा किया है कि मैं पवन चामलिंग से बदला लूँगा, इसको मैं नहीं छोड़ूंगा। ये सब लोगों को पता है, शायद आईबी ने भी इस बात को रिकॉर्ड किया होगा और केंद्र केंद्रीय आईबी ने भी रिकॉर्ड किया होगा। और मार्च में महीना में एक मंत्री खरेल नाम का है, संजीव खरेल, उसने भी रिनक बाजार में उसने घोषणा किया कि मैं Pawan chamling को शेष कर दूंगा, शेष कर दूंगा, ख़त्म कर दूंगा।
क्या कर दूंगा? अच्छा,
तीन महीना के अंदर इसको मैं शेष कर दूंगा, ख़त्म कर दूंगा, उसने कहा है। तो फिर 10 तारीख अक्टूबर 2019 में सिक्किम में बाई इलेक्शन चुनाव हुआ था। तो उस चुनाव में 10 तारीख अक्टूबर को मैं चुनाव प्रचार में गया तो वहाँ पर मेरे गाड़ी के ऊपर पत्थरबाजी हुई और उन्नीस मेरा काफिला का उन्नीस गाड़ी को तोड़ दिया उन लोग ने और मेरी बेटी को चोट लगा और वो हॉस्पिटलाइज होना पड़ा और मेरे सारे कार्यकर्ता हॉस्पिटलाइज होना पड़ा। तो फिर ग्यारह तारीख अक्टूबर 2019 को उसी प्रकार फिर आ, मेरे गाड़ी के ऊपर पत्थरबाजी हुई। फिर आ,
ये लगातार जो आप पे राजनीतिक हमले हो रहे हैं आपके हिसाब से, तो आपने कोर्ट में कोई याचिका नहीं डाली या केंद्र सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही है?
नहीं नहीं, केंद्र सरकार को मैंने संज्ञान में ले चुका हूँ और मैंने चिट्ठी अभी भी लिखा हूँ। पर 22 तारीख अक्टूबर को भी मैंने दिसंबर को 22 दिसंबर को भी अभी प्रधानमंत्री को मैंने चिट्ठी लिखी, तो मेरे जान खतरे में है।
जी जी,
तो ये मैं एक
ये बात आप जोड़ना चाह रहे थे।
जोड़ना चाहता हूँ।
चलिए, इस पूरी बातचीत के बारे में दिल्ली की सर्द हवाओं के बीच कई गर्मा-गर्म खुलासे और कई आत्मीयता से भरे संस्मरण, कई राजनीतिक घात प्रतिघात, इस पूरी बातचीत के बारे में आपकी क्या राय है हमें ज़रूर बताइएगा। पवन कुमार चामलिंग की पॉलिटिक्स के बारे में आपकी क्या राय है ये भी ज़रूर बताइएगा। नेताजी घेरे में हम नेताओं को घेरे में लेते रहेंगे ताकि आपके हिस्से के सवाल पूछते रहें। देखते रहिए The Lallantop. बहुत बहुत शुक्रिया आपका।